ये क्या कर रहा है, क्या कर रहा है?
काम कर रहा।
तेरे बाप की बारात जाने वाली इस रोड पे, रोड़ी और बजरी बीच में मत डाल बोला था ना।
अगर रोड के बीचों बीच रोड़ी और बजरी नहीं डालोगे तो गाड़ियां सीधे पाताल में घुस जाएंगी।
बताया जा रहा है कि सड़क एक महीने पहले ही बनी थी।
दोस्तों जब टिचकोले एंड टिचकोले कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है देश के अंदर में, तो तब ऐसे हालात देखने को मिलते हैं। जैसे ही बारिश होने लगती है ऐसी सिचुएशन सामने निकल कर आती है और यहाँ से निकल कर आता है करप्शन। और कई तो सारे ऐसे इंसिडेंट आप लोगों ने रिसेंटली अभी देखे होंगे कि नया नया पुल बना है और उसमें कई सारे कभी बच्चों की कोई स्कूल की बस जा रही है या फिर कोई शादी विवाह में जा रहा है, तो पूरा का पूरा पुल जो है वो ढह गया। आप लोग समझ रहे हैं यहाँ पर कि किसी इंसान का जो करप्शन है वो किसी दूसरे इंसान की जान तक लेकर चला जाता है। ये इतना भारी पड़ जाता है करप्शन कई बार। पर लेकिन वही है कि नसों में घुसा हुआ है, उसका क्या ही किया जा सकता है। और ये जो न्यूज़ निकल कर आ रही है ये आप लोग गुजरात से देखने को मिली, ठीक है। ये गुजरात की अकेले की हालत नहीं है, पूरे देश में अलग अलग राज्य में कहीं भी आप लोग जाकर उंगली रख दोगे ना रोड के ऊपर में, रेयरली कोई ऐसी रोड होगी जो कि वहाँ पर ढंग से बोला जा सके कि दिल लगाकर बनाई गई है। कोई रेयर ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होगा, कॉन्ट्रैक्टर होगा जो बोले कि ये ऐसी रोड बना दी है, कोई आके इसमें कमी निकाल के दिखा दो। तो यार ये सिचुएशन होती है बेसिकली करप्शन का शिकार। आप लोग कहीं पर भी एडमिनिस्ट्रेशन में जाओ तो कम से कम इतना एथिक ज़रूर रखिएगा कि एक एक तरीके से बोला जाए कि यार ये इंसान आया था, ये काम करके गया है। आने वाले और भी लोग याद रखें यार, ऐसी होनी चाहिए ज़िंदगी, ठीक है। काफ़ी शानदार आज का डिस्कशन, इंपॉर्टेंट न्यूज़ एनालिसिस रहने वाला है। कई सारे इतने बेहतरीन आर्टिकल है, सुनकर आप लोगों को मजा आ जाएगा। और क्वेश्चन तो भर भर कर है <laughs> तो आर्टिकल में तो इतने क्वेश्चन है कि आप लोग ये बोलोगे कि सर क्वेश्चन की क्लास बना दी क्या। तो क्वेश्चन तो स्टेटिक्स प्लस करंट का बहुत ही शानदार ये सेक्शन रहने वाला है। डिटेल में देखिएगा, आप लोगों को कई सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल होंगे जिनमें से एक आर्टिकल है सिटीजनशिप के बारे में। अगर आप लोगों को बोलो कि देश छोड़कर जाना है तो कौन सा ऐसा देश होगा जहां पर आप लोगों को रहना पसंद करोगे? अपने देश का ऑप्शन नहीं है, ठीक है, उसके बारे में बात करूंगा। एक काफ़ी बेहतरीन आर्टिकल होगा अंटार्कटिका बिल के बारे में जो कि इंट्रोड्यूस किया गया अभी लोकसभा में पास किया गया, ठीक है। इसी के साथ में और भी कई सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। एक होगा जो हमारे देश में सांप के काटने से लोगों की डेथ होती है, वो आर्टिकल सुनकर आप लोग हैरान हो जाओगे कि देश के अंदर में क्या देखने को मिल रहा है। तो ऐसे ऐसे कई सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल होंगे, क्वेश्चन भी होगा और सिलेबस के किस पार्ट से वो कनेक्ट करेंगे वो मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगा। और वीडियो को अच्छे से सुनिएगा, क्योंकि अगर अच्छे से सुनोगे तो यहाँ पर मुझे पता चलेगा किसने अच्छे से आंसर दिए हैं, क्योंकि टकटकी लगाकर आप लोगों को देखना है। काफ़ी काफ़ी सारे बच्चे हैं जो आंसर देते हैं, पर लेकिन काफ़ी कम ऐसे बच्चे हैं जो कि डिटेल में आंसर देते हैं, ये मैंने देखा है। देखो अगर आप लोग डिटेल में आंसर देने में भी आप लोग लापरवाही बरत रहे हो तो आप लोग सोचो कि किस लेवल पर आप लोग अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो। तो टकटकी लगाकर देखना यार, ताकि अच्छे से आप लोग आंसर दे सको और अच्छे से चीज़ों को एंजॉय कर सको। तेईस जुलाई है, आज ही का दिन जो है वो नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। देश में जो रेडियो का प्रसार आप लोगों को देखने को मिल रहा है ये कहीं ना कहीं यहीं से ही इसकी नींव डाली गई थी। नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे जो है ये तेईस जुलाई को ऑल ओवर इंडिया के अंदर ऑब्जर्व किया जाता है। सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है, 1927 में यहाँ पर पहली बार रेडियो ब्रॉडकास्टिंग की गई थी और कहाँ से? ये बॉम्बे से, ठीक है। बॉम्बे स्टेशन था इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी का। तो याद किया जाता है अगर कुछ अच्छा काम करते हैं ताकि आने वाले टाइम में भी चीज़ें जो हैं वो इसी पैटर्न में आगे चलती रहें, ठीक है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट डे है यहाँ पर।
और आज सैटरडे है, आप लोगों को पता होगा सैटरडे को आप लोग ऐसे भी दिया जाता है, तो ऐसे आप लोग जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा। पोस्ट कहाँ पर करूंगा ऐसे, यहाँ तो आप लोग पोस्ट कर ही दूंगा, पर लेकिन यहाँ पर आप लोग आंसर नहीं लिख पाएंगे। आंसर लिखने के लिए आप लोगों को veer talyan वाले ग्रुप पे जाना पड़ेगा, यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा आंसर लिखने का ऑप्शन, ठीक है। एक दूसरे का आंसर आप लोग रिव्यू भी कर लेना, बहुत सारे बच्चे रेगुलर यहाँ पर आंसर पोस्ट करते हैं। और बाकी जो नोट्स आप लोगों को चाहिएंगे तो वो आप लोगों के सामने एस एल वी पीडिया है ही है। यहाँ पर आप लोगों को बहुत ही शानदार तरीके से, कई बार कई बच्चे बोलते हैं सर हिंदी और इंग्लिश में, तो पेगासस वायरस कल हिंदी में भी और इंग्लिश में दोनों में शेयर किया गया आप लोगों के लिए। डेली एक टॉपिक एटलीस्ट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाता है हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ठीक है। बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, कोटेशन वगैरह जो भी रहती है, इंग्लिश के सेशन जो आते हैं हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर में, टोटल 59 सेशन अब तक शेयर कर चुका हूँ मैं यहाँ पर। तो ये आप लोग इंग्लिश भी इंप्रूव करने का काम करेंगे। ये करते क्या है, जैसे good morning sir, good morning, तो आप लोगों को बिल्कुल बातें कैसे करनी है उस तरीके से हिंदू के अंदर सेशन आता है। तो ये आप लोग जरूर देखा करो, आप लोगों की इंग्लिश इंप्रूव करेगा। और जो क्विज आता है हिंदू के अंदर डेली, वो भी मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। तो तीनों के तीनों ग्रुप यार फ्री ऑफ कॉस्ट है, इंजॉय आप लोग कर सकते हैं अच्छे से, पर माहौल अच्छा बनाए रखिएगा, ठीक है। बात करते हैं, बोला गया केवल ज्ञान ही एक ऐसा अक्षर तत्व है जो कहीं भी किसी भी अवस्था और किसी भी काल में मनुष्य का साथ नहीं छोड़ता। एक बार आप लोगों ने जो ज्ञान अर्जित कर लिया ना, वो कहते हैं कि आत्मा को ना कोई गला सकता है, ना कोई मार सकता है, ना कोई काट सकता है। वही चीज आप लोगों को ज्ञान के साथ में देखने को मिलेगी। ज्ञान में कभी भी आप लोगों को अर्जित करने में कोई कोताही नहीं बरतनी चाहिए। जितनी शानदार तरीके से आप लोग ज्ञान अर्जित करोगे उतने ही लंबे जिंदगी में आप लोग आगे बढ़ोगे। तो ये बात आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा कि ज्ञान को शानदार तरीके से अर्जित करना है और कोशिश करना कि जिंदगी में कभी भी किसी को बांट सको अगर इसको, क्योंकि ज्ञान यार एक इतनी शानदार चीज़ है, ये बांटने से बढ़ती है। इसलिए बोलता हूँ कि कभी भी कुछ भी सीखते हो तो दूसरों तक जरूर पहुंचाओ। इस क्लास से जो भी सीखते हो ना, आप लोगों का रिविजन भी हो जाएगा, किसी को जाकर पढ़ा दो, ठीक है। बस इतना काम कर लो, फिर देखो कितने लंबे समय तक याद करते हो। दो काम कर लो, एक तो वीडियो के एंड में चीज़ों को रिकॉल कर लो और कि क्या क्या डिस्कस किया है, और दूसरा किसी को जाकर पढ़ा दो। किसी को क्या, अपने मम्मी पापा को ही पढ़ा दो बैठ कर कि आओ कुछ नया सीखते हैं आज, कुछ नया बताता हूँ आप लोगों को, पढ़ा दो बस, आप लोगों को लंबे समय तक याद रहेगी। और जब लेक्चर सुनो तभी भी ऐसे सुनो कि किसी को पढ़ाना है, फिर देखो कितना मजा आता है। और एक काम और किए, एक काम और करना है कि अपना डे का शेड्यूल बना लिया करो कि आज क्या आप लोग करने वाले हो और कल का दिन कैसे यूटिलाइज किया। ये कुछ काम अगर जिंदगी में आप लोग कर लोगे ना, मैं कसम से कहता हूँ यार जिंदगी ऐसे इंप्रूव होगी ना, आप लोगों को यकीन नहीं होगा। पर लेकिन बहुत कम करते हैं लोग और वही इंप्रूव करते हैं, इसलिए सिलेक्शन सबका नहीं होता है, ठीक है। एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बोला जा रहा है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है वो किसके द्वारा प्रिपेयर किया जाता है, तो आंसर दीजिए, देखता हूँ कौन सी आंसर देते हैं यहाँ पर। और एक क्वेश्चन और है यहाँ पर, बोला जा रहा है ड्यूरिंग द टाइम ऑफ जो मुगल एम्परर के बारे में बात की जा रही है, तो यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा स्टेब्लिश की गई थी फर्स्ट कंपनी इंडिया के अंदर में, मतलब फर्स्ट फैक्ट्री। तो अकबर, जहांगीर, शाहजहां या फिर औरंगजेब, ये दो क्वेश्चन के आंसर आप लोग दीजिए, देखता हूँ कौन यहाँ पर सही आंसर अटेम्प्ट करता है, ठीक है। बाकी कुछ और बातें आप लोगों को बताता हूँ यहाँ पर, जैसे कि अगर बात की जाए एक काफ़ी एक इंटरेस्टिंग यहाँ पर चीज़ मुझे देखने को मिली। कल जो है हमारी कंट्री में नेशनल फिल्म अवार्ड जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किए गए। तो यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर ये निकल कर आई कि तमिलियन जो मूवी है, यानी कि साउथ इंडिया की जो मूवी है, उनके द्वारा काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस यहाँ पर दी गई। नॉर्मली ऐसा नहीं देखने को मिलता था, पर लेकिन अब ये प्रेजेंट टाइम पर आप लोगों को चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो ये एक तरीके से साउथ इंडिया में जो कल्चर दिखाई जाती है ना अपनी, वो मुझे बड़ी शानदार लगती है। मतलब वो पूरी कल्चर को बॉलीवुड इंडस्ट्री क्या करती है, वेस्टर्नाइज करने की कोशिश कर रही है, यानी कि किस वगैरह दिखाना, बॉडी पर कम कपड़े दिखाना, वो वेस्टर्न वर्ल्ड की साइड में ज़्यादा रहते हैं, यानी कि जैसे बॉलीवुड, जैसे हॉलीवुड इंडस्ट्री हो गई। पर लेकिन साउथ इंडिया वाले रियलिटी में अपनी कल्चर को दिखाते हैं। बाहुबली मूवी देख लो, आर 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 मूवी देख लो आप लोग उठाकर, ठीक है, आप लोग मूवी को देखोगे तो आप लोग कनेक्ट कर पाओगे कि हाँ अपना देश है। तो ये मुझे अच्छा लग रहा है कि साउथ इंडिया इतने शानदार तरीके से परफॉर्मेंस दे रहा है। अजय देवगन के द्वारा भी मूवी बनाई गई शानदार तानाजी, तो उसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड इनको मिला है यहाँ पर, इसी के साथ में सूर्या, ठीक है, इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। तो ये अच्छा लग रहा है। सिक्सटी एट्थ नेशनल फिल्म अवार्ड थे जो कि यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किए गए, तो ये काफ़ी अच्छी बात है हमारे देश के अंदर में। बाकी इसके बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन एक आराम से मैं आप लोगों को बता दूंगा जब इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। गर्ल्स ने फिर से बाजी मार ली, ये काफ़ी बड़ी बात है यहाँ पर। फिर से जो गर्ल्स है, एक तो ढंग से जैसे नहीं साउथ इंडिया इंडस्ट्री में उनको मौका नहीं मिलता है फिर भी वो अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, ऐसे ही कई सारी लड़कियों को मौका नहीं मिलता है फिर भी शानदार परफॉर्मेंस आती है। तो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा जो टेंथ और ट्वेल्थ के रिजल्ट आए अभी सीबीएसई के अंदर में। तो congratulation to all of you dear, जिस जिसके भी अच्छे मार्क्स हैं तो अच्छे से इसी तरीके से आप लोगों को पढ़ते हुए आगे बढ़ना है। और इसी के साथ में आज यहाँ पर बाल गंगाधर तिलक जी का भी बर्थडे और इसी के साथ में यहाँ पर चंद्रशेखर आजाद जी का भी बर्थडे। आजाद जी के बारे में तो आप लोगों ने सुना होगा कि मैं आज़ाद हूँ और आज़ाद ही रहूँगा। तो ये होती है ज़िंदगी, इतना कॉन्फिडेंस इंसान के अंदर में होना चाहिए। और देखो जी कर कितना गए, ओनली उन्नीस सौ छह में पैदा हुए थे और उन्नीस सौ इकतीस में चले गए, पर लेकिन फिर भी इनके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, इसीलिए कहते हैं कि ज़िंदगी लंबी नहीं, ज़िंदगी शानदार होनी चाहिए, भले ही छोटी क्यों ना हो। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, बहुत ही शानदार काम किया गया इनके द्वारा। अगर आप लोग हिस्ट्री थोड़ा सा भी उठाकर पढ़ोगे ना तो आप लोगों को मजा आ जाएगा। जैसे बात करें यहाँ पर चंद्रशेखर आजाद जी के बारे में, तो आप लोगों ने एक ऑर्गेनाइजेशन का जरूर नाम सुना होगा जिसको बोलते हैं हिंदुस्तान रिपब्लिकन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। ये काफ़ी सारे लोग इसके साथ में कनेक्टेड थे, तो नाइनटीन ट्वेंटी फोर में इसको स्टैब्लिश किया गया था। तो यहाँ पर ये बंगाल के अंदर, बंगाल को भी यहाँ पर ईस्ट बंगाल बोला जा रहा है। रीजन क्या है आप लोगों को पता होगा, ईस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल जो आज के डेट में आप लोगों को देखने को मिल रहा है, वही बांग्लादेश आगे चलकर डिवीजन होता है वहां से, ठीक है। तो कई सारे लोग थे इसमें, जैसे सचिन नाथ सान्याल हो गया, नरेंद्र मोहन सेन हो गया, इसी के साथ में परतुल, परतुल गांगुली हो गए यहाँ पर, ठीक है। और ये सारे आप लोगों को देखने को मिलेगा, कहीं ना कहीं कनेक्टेड भी थे यहाँ पर, जो अनुशीलन जो समिति थी, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। और भी कई सारे मेंबर, जैसे कि आप लोग बात करें यहाँ पर, इनके द्वारा तो मिलकर बनाई गई थी। बाकी भगत सिंह हो गए, चंद्रशेखर आजाद हो गए, सुखदेव हो गए, बिस्मिल, ये सारे अशफाक उल्लाह खां, राजेंद्र राजेंद्र लहरी, तो ये सारी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थे और सारे यंग चैप थे, यानी एक तरह से यंग चैम्प जो कि नए नए गरम गरम खून अंग्रेजों के नाक में दम करने के लिए जो हथियार उठाए, तो भाई साहब ये अपने आप में ही एक अलग ही लेवल की चीज़ थी।
इसी के साथ में काकोरी कॉन्स्पिरेसी आप लोग याद रखते हैं जो काफी इंपॉर्टेंट थी। कई सारे लोग बोलते हैं कि अंग्रेजों का धन हम लोग लूट रहे थे, अरे अपना धन लूट रहे थे भाई साहब, अंग्रेजों का कहाँ से था वो, ठीक है। तो काकोरी ट्रेन जो आप लोगों को देखने को मिला यहाँ पर, इसका नाम भी रिसेंटली अभी चेंज किया गया था इसीलिए जो यूपी गवर्नमेंट के द्वारा, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में याद रखिएगा, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, ठीक है। तो यहाँ पर चंद्रशेखर आजाद, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां, राजेंद्र लहरी और इसी के साथ में यहाँ पर थे इनका मन, इनका नाम था मन्मथ नाथ, ठीक है, तो गुप्ता, तो इनका नाम आप लोग याद रखते हैं। को लगने लगा यार इन्होंने तो नाक में दम कर दिया, तो इसको बंद करने के पीछे पड़ गए, तो फिर इसका नाम चेंज कर दिया, एच आर ए से यहाँ पर एच एस आर ए कर दिया, इनके सोशलिस्ट रिपब्लिकन एक एसोसिएशन बना दिया, इनके एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के तौर पर, जो कि 1928 में फिर यहाँ पर स्टेब्लिश की गई और भगत सिंह भी यहाँ पर फिर इसका पार्ट बने। तो ये आप लोग समझ सकते हैं। यानी कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि काफी कुछ किया। आगे चलकर आप लोगों को पता है जेपी सैंडर्स की जो प्लान की गई हत्या, क्योंकि लाला लाजपत राय जी के ऊपर इनके द्वारा अटैक किया गया था। तो इस तरीके से यहाँ पर काफी बड़ा रोल देखने को मिला इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का। चंद्रशेखर आजाद जी के बारे में आप लोगों को बताइए, अभी मैंने बताया जैसे इनका जो जन्म था वो मध्य प्रदेश में होता। नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट इनके द्वारा ज्वाइन किया गया 1921 में। ये सारे जो भी नई नई जो एक गर्म खून के जो लोग निकल कर आए, काफी सारे लोग ऐसे थे जो कि नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट के टाइम पर निकल कर आए, ठीक है। आजाद का शब्द होता है फ्री, स्वतंत्र, इंडिपेंडेंट, ठीक है। तो इनके, इनका ये मानना था कि मैं कभी जेल नहीं जाऊंगा, तो आजाद हूं आजादी रहूंगा। जो चंद्रशेखर आजाद जो बात करें तो ये तिवारी थे। और इसी के साथ में यहाँ पर इलाहाबाद के अंदर एक पार्क भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। मैंने अभी यहाँ पर बताया, तो एक तरीके से आप लोग समझ सकते हैं फ्रीडम फाइटर के बारे में। देश के फ्रीडम फाइटर के बारे में जितना भी जानने का मौका मिले उनके बारे में जरूर आप लोगों को पढ़ना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। बाकी तो आप लोग समझ सकते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हिस्ट्री का पार्ट है आप लोगों का, तो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। बाल गंगाधर तिलक जी का जन्म जो है महाराष्ट्र में हुआ था, यहाँ पर रत्नागिरी, 23 जुलाई 1856 में, ठीक है। लोकमान्य तिलक आप लोग जानते हैं, यहाँ पर इनको लोकमान्य तिलक जो है वो भी बोला जाता था, तो यहाँ पर ये इनके नाम है। बाकी यहाँ पर इनके दो न्यूज़पेपर थे जहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोग ये बनते हैं। एक तो मराठी आप लोगों को देखने को मिलेगा जिसको वीक, जिसको जो कि वीकली केसरी, इसी के साथ में मराठा इंग्लिश, यहाँ पर कंफ्यूजन होता है, ठीक है। वीकली केसरी मराठी लैंग्वेज में थी और मराठा जो थी वो इंग्लिश लैंग्वेज में थी, ठीक है। इनकी किताबें भी हैं यहाँ पर जो आप लोगों को मैंने प्रोवाइड करा दी है। बाकी 1 अगस्त 1920 में ये हमारे बीच में से गए, यानी कि जुलाई अभी हम लोग पढ़ रहे हैं, तो फिर से इनके बारे में अगस्त में पढ़ेंगे हम लोग, तो डिटेल में फिर वहां पर इनके बारे में और अच्छे से मैं डिस्कस कर लूंगा आप लोगों से, ठीक है। तो अभी फिलहाल यहाँ पर हम लोगों ने आप लोगों को कई सारी बातें बताई, तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। आइए अब आगे चलते हैं, इंपॉर्टेंट एक एक कर कर आर्टिकल और देखते हैं अच्छे से डिटेल में। ये एक ऐसी न्यूज़ है जब पर्सनली मैंने पढ़ी तो मुझे बुरी भी लगी और थोड़ी सी तो सरप्राइजिंग भी लगी, मतलब दोनों ही चीज़ कैसे इसमें आ गई। तो इसमें मैं आप लोगों से काफ़ी सारी बातें यहाँ पर करने वाला हूँ। अभी रिसेंटली अगर आप लोगों से पूछा जाए कि आप लोगों को अपना देश छोड़ना है और जाके कोई किसी और देश में आप लोगों को रहना है, तो कौन सी कंट्री आप लोग चूज करोगे? यानी कि अपना देश ऑप्शन में नहीं है, ठीक है, वरना तो हर एक इंसान जो है अपने देश में रहना पसंद करता है, पर लेकिन अपना देश ऑप्शन में ही नहीं है, तो फिर कौन सी कंट्री आप लोग चूज करोगे कि हाँ यार उस देश में चलते हैं वो देश सही है? तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, इंटरेस्टिंग होगा, देखता हूँ कौन कौन सा देश में आप लोग जाना चाहोगे।
और हाँ, एक काफ़ी इंटरेस्टिंग बात मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊँ, एक बच्चे के द्वारा कमेंट लिखा गया, वो लगभग दो साल से वीडियो देख रहा है, ठीक है। तो मैंने कोई क्वेश्चन पूछा था तो उसका आंसर दिया गया, तो वो बोल रहा है कि सर दो साल लग गए मुझे कमेंट करने में, मुझे डेली अंदर से हेजिटेशन होती थी कि मतलब कमेंट नहीं, एक तरीके से पब्लिकली कमेंट करूँगा तो लोग पढ़ेंगे, मतलब मुझे क्या एक तरीके से ना कभी मैं कुछ गलत ना लिख दूँ। यार एक बात बताऊँ आप लोगों को, यहाँ पे कोई भी माँ के पेट से सीख के नहीं आता है, ठीक है। कहीं गलती करोगे उसी से सीख कर आगे बढ़ोगे, तो किसी से डरना शर्माना घबराना नहीं है, सारे एक ही जैसे हैं यहाँ पर। हो सकता है कुछ लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं, उनको दो चार शब्द ज़्यादा आ गए, पर इसका मतलब ये नहीं कि अगर तुम आज से लिखना स्टार्ट करोगे तो आप लोगों को चीज़ें नहीं आएंगी। तो कहीं पर भी चाहे आंसर राइटिंग हो, चाहे कमेंट बॉक्स में कुछ अपना डाउट पूछना हो, तो इसमें कभी भी शर्माना नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, ग्रामर गलत हो जाएगी, स्पेलिंग गलत हो जाएगी, तो सही कर लेना मेरे भाई, एग्जाम में तो गलत नहीं होगा ना कम से कम। तो शर्माना सीखते हुए कभी भी नहीं है। जिस इंसान ने सीखते हुए शर्माना स्टार्ट कर दिया ना, वो इंसान कभी कुछ सीख ही नहीं पाएगा। तो ये उन लोगों के लिए है जो कि पब्लिकली कुछ कमेंट करने से डरते हैं, पब्लिकली बोलने से डरते हैं। मौका मिल रहा है इस झिझक को आप लोग निपटा सकते हो। ये पर्टिकुलर बच्चे के द्वारा लिखा गया, मतलब मेल किया गया, कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स में मैसेज करके मेल किया गया कि सर आज बहुत अच्छा लगा अंदर से। तो ये सोच सकते हो आप लोग। और अगर कोई पहली बार कुछ ऐसा लिख रहा है तो उसकी मजाक नहीं उड़ानी है, उसको अप्रिशिएट करना है कि हाँ यार कर सकते हो। ये तो होता है एक परिवार का काम, तो ये काम आप लोग जरूर करिए। तो अभी जो डेटा है वो ये है कि हमारी कंट्री में लोकसभा और राज्यसभा आप लोगों को पता है पार्लियामेंट के अंदर दो हाउस आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो क्वेश्चन जो पूछा गया, ये क्वेश्चन है लोकसभा के अंदर का। लोकसभा के अंदर जब क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पर होम मिनिस्ट्री से, तो होम मिनिस्ट्री के द्वारा इसका डेटा बताया गया कि अभी पिछले तीन सालों में, तीन साल मतलब उन्नीस, बीस और इसी के साथ में इक्कीस, तीन सालों में पिछले लगभग तीन लाख बानवे हजार छह सौ तैतालीस लोग जो हैं वो सिटीजनशिप छोड़कर जा चुके हैं, देश की सिटीजनशिप छोड़कर जा चुके हैं। उनको अपना देश जो है वो पसंद नहीं आया, या फिर बोल सकते हो उनको यहाँ पर कोई अपॉर्चुनिटी नहीं दिखी, तो कहीं अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल गई तो वहाँ पर चले गए। नॉर्मली अगर आप लोग बात करें, जैसे बात करते हैं कि यार ये अपना गांव छोड़कर शहर में आ गया है, वो क्यों आता है इंसान, अगर मैं आप लोगों से यहाँ पर पूछूं तो उसके कुछ रीजन होते हैं। पॉइंट नंबर वन, अच्छी एजुकेशन लेने के लिए आ सकता है, गाँव में एजुकेशन नहीं है। अच्छे रिसोर्सेज के लिए आ सकता है, खासकर इंटरनेट और ये सब चीज़ों की फैसिलिटी वहाँ पर देखने को मिलती है। हेल्थ सर्विस के लिए यहाँ पर आ सकता है, इसी के साथ में एम्प्लॉयमेंट के लिए यहाँ पर आ सकता है। तो ये कुछ ऐसे इश्यूज आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो कि इंसान को मजबूर करते हैं उसका कंफर्ट जोन छोड़ने से, जहां पर वो रहता है वहां से निकलने के लिए। तो यहाँ पर जो मेन रीजन काफी लार्ज स्केल पर आप लोगों को देखने को मिलता है, जब इंडियन यानी कि भारतीय नागरिक कोई बाहर जाता है किसी दूसरे देश में, तो सबसे बड़ा जो मेन रीजन एक निकल कर आता है वो होता है एम्प्लॉयमेंट। तो एम्प्लॉयमेंट की वजह से इंसान जो है वो बाहर जाता है। और दूसरे नंबर पर आप लोगों को यहाँ पर एजुकेशन देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से जो इंसान है वो बाहर जाता है अपने देश से। दो हज़ार इक्कीस के अंदर अकेले के एक लाख साठ हजार के करीब जो लोग हैं उन्होंने अपनी सिटीजनशिप यानी कि भारतीय सिटीजनशिप छोड़ दी है, क्योंकि उन्हें किसी और देश की सिटीजनशिप लेनी थी। तो ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
वैसे तो दुख भरा है पर लेकिन इंपॉर्टेंट है, समझेंगे इसके बारे में कि कौन से देश की सिटीजनशिप हमारे देश के लोगों के द्वारा ली जा रही है, यानी कि कौन सा देश जो है वो सबसे पसंद आ रहा है, कौन सा ऐसा देश है जिसका आप लोगों ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया होगा, यहाँ भी जाकर लोग जो है वो सिटीजनशिप ले रहे हैं, ठीक है, एक ऐसा भी देश आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में पॉलिटी के अंदर पूरा चैप्टर है आप लोगों का, जब आप लोग जाओगे तो पार्ट सेकंड आप लोगों को देखने को मिलेगा पॉलिटी के अंदर, जिसमें आर्टिकल 5 से लेकर आर्टिकल 11 तक जो है वो देश की नागरिकता यानी कि सिटीजनशिप के बारे में ही बात करते हैं। और आप लोगों ने देखा अभी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट कितना जा रहा है न्यूज में था, वो भी सिटीजनशिप के बारे में ही बात कर रहा था। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में यहाँ पर 3 देशों से माइनॉरिटी कम्युनिटी को देश के अंदर आने के लिए अलाउ किया गया था। वो 3 देश कौन से हैं उनके नाम कमेंट बॉक्स में लिखो, देखता हूं कौन कौन उसका सही आंसर देता है। अभी मुद्दा क्या है वो हम लोग यहाँ पर देखते हैं। अभी यहाँ पर बोला गया कि लगभग 1.6 लाख जो इंडियन है उनके द्वारा अपनी सिटीजनशिप छोड़ी गई 2021 में, और इसमें <coughs> तो ये जो डेटा है ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के द्वारा प्रोवाइड कराया गया लोकसभा में। सबसे ज्यादा जो लोग हैं जिनको पसंद आ रहा है वो क्या है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। यानी कि लोगों को अपने देश से ज्यादा जो ऐसे देश पसंद आ रहे हैं जहां पर उनको फैसिलिटी जो है वो काफी अच्छी बढ़ती है। और यहाँ पर एक सबसे टॉप जो ब्रांड है वो है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, जहां पर मैक्सिमम लोग जो हैं वो जाना पसंद कर रहे हैं। और हमारी कंट्री के लगभग 78,000 लोग जो हैं उनके द्वारा यहाँ पर सिटीजनशिप एक्वायर की गई। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। जो मैंने सोचा भी नहीं था ऐसा भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तीन सौ बासठ इंडियन जो हैं वो चाइना के अंदर उनके द्वारा सिटीजनशिप ली गई, यानी कि अपने देश से चाइना भी उनको पसंद आ रहा है। चाइना के पसंद आने के चांस मुझे कम, पर चाइना के अंदर जो अपॉर्चुनिटी है जॉब की वो मुझे ज्यादा लग रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो इंसान है वो अपने देश को छोड़कर यहाँ पर चाइना की सिटीजनशिप ले रहा है। अगर इस डेटा को थोड़ा सा और डिटेल में आप लोग देखना चाहते हैं तो ये डायरेक्ट सोर्स जो है लोकसभा से यहाँ पर निकाल के लाया जा रहा है। यूएसए में जो यहाँ पर सबसे ज्यादा सिटीजनशिप ली गई वो यूएसए की आप लोगों को देखने को मिलेगी पिछले 3 सालों में। इसी के साथ में कनाडा आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर दूसरे नंबर पर, ठीक है। कनाडा की लगभग अभी बात करें यहाँ पर अगर टोटल मिलाकर आप लोग देखेंगे तो कनाडा और यहाँ पर आप लोगों को ऑस्ट्रेलिया भी कहीं कम नहीं है। यहाँ पर जर्मनी भी आप लोगों को देखने को मिलेगा और ये इटली हो गया और ये यूके हो गया। मैक्सिमम जो है आप लोगों को वो कंट्री है जो कि डेवलप कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो 2019 में 1,44,000, 2020 में कोविड नाइन्टीन के चलते किसी ने ज़्यादा अलाउ किया नहीं, पर फिर भी 85,000 लोगों के द्वारा अलग अलग देश में सिटीजनशिप ली गई। जैसे ही कोविड नाइन्टीन थोड़ा ओपन हुआ, 1,63,000 लोगों के द्वारा अपना देश छोड़ दिया गया। दुनिया के अलग अलग देशों में इंडियन सिटीजनशिप जो है उनके द्वारा सिटीजनशिप ली गई, जैसे कि जाम्बिया के अंदर, यूक्रेन के अंदर, युगांडा के अंदर, थाईलैंड के अंदर, इसी के साथ में फिलीपीन के अंदर, ओमान के अंदर, माल्टा, मॉरिशस, मतलब बहुत सारे देश आप लोगों को देखने को मिलेंगे। चलिए समझ में आता है लोगों का कोई ना कोई काम धंधा यहाँ पर चल रहा होगा, उनको उनके द्वारा सिटीजनशिप जाकर ले ली गई।
पर लेकिन मैं हैरान रह गया जब मैंने पढ़ा पाकिस्तान के बारे में। <laughs> जी हाँ, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं। 2019-20 में तो कोई पाकिस्तान नहीं गया, पर लेकिन 21 में 48 लोगों के द्वारा पाकिस्तान की सिटीजनशिप ली गई। मतलब पाकिस्तान से लोग जो है खुद छोड़ छोड़कर भाग रहे हैं, वहां पर इतनी बुरी कंडीशन देखने को मिल रही है। तो आप लोगों ने कई बार सुना है ना कि जा पाकिस्तान चला जा, ठीक है, एक तरीके से देश के अंदर कोई काम करे तो पाकिस्तान चला जा, वो वाली कंडीशन ही है। तो 48 लोगों के द्वारा पाकिस्तान की सिटीजनशिप ले ली गई यहाँ पर। तो ये काफी एक तरीके से सोचने वाली बात है। आप लोगों को पता है हमारे देश में दुनिया में सबसे ज्यादा रेमिटेंस मिलता है, तो बहुत सारे लोग हमारे देश से बाहर जाकर रहते हैं और वो फिर अपने देश में जो पैसा भेजते हैं वो नॉर्मली आप लोगों को रेमिटेंस देखने को मिलता है। तो इसलिए हमारे देश में सबसे ज़्यादा रेमिटेंस जो है वो आप लोगों को आता हुआ नजर आता है। तो ये कंडीशन है हमारे देश के अंदर में। अगर बात करें, आप लोग बोलोगे कि सिटीजनशिप छोड़ तो रहे हैं, पर लेकिन यहाँ पर ये सिटीजनशिप छोड़ने का हमारे देश के अंदर में ऐसा क्या प्रोविजन है कि उनको सिटीजनशिप कईयों को छोड़ना चाहते भी होंगे, नहीं भी चाहते होंगे, पर लेकिन फिर भी छोड़ना पड़ जाती है। उसके पीछे रीजन क्या है? हमारी कंट्री में अगर कोई सिटीजनशिप लिए बैठा है तो उसको सिटीजनशिप छोड़ने के कुछ तरीके दे रखे हैं। ये जो तरीके हैं ये टोटल तीन तरीके हैं, यानी कि ऐसा हमारे संविधान के अंदर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा कि अगर आप लोगों को सिटीजनशिप छोड़नी है तो यहाँ पर कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि आप लोग देख सकते हैं। बात की जाए, पहला है यहाँ पर एक तरीके से रिनाउंस कर देना, यानी कि अपने आप सिटीजनशिप को छोड़ देना, ऐसा भी कोई तरीका है? तरीका तो है, इसको रिनाउंस या फिर रिनाउंसिएशन बोलते हैं, यानी कि त्याग कर देना अपनी सिटीजनशिप का। पर लेकिन इसके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क भी है, मतलब कल को हमारी पाकिस्तान के या फिर चाइना के साथ में लड़ाई हो जाती है और उस टाइम पर आप लोगों को लगे कि यार कुछ हो ना जाए देश के अंदर, हमारी जान ना चल जाए, अपनी जान बचाने के लिए आप लोग बोलो कि नहीं हम तो देश की सिटीजनशिप छोड़कर भाग रहे हैं, यहाँ पर हम लोग जो है खतरे में हैं। ना मुन्ना ना, ऐसा ना होने का है, ठीक है। तो ये नहीं होने का है, नॉर्मल टाइम पर सिटीजनशिप छोड़कर भाग सकते हो, खुद सिटीजनशिप रिनाउंस कर सकते हो, तो ये बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी। दूसरा कंडीशन है यहाँ पर टर्मिनेशन। हमारी कंट्री के अंदर आप लोगों को पता है कि सिंगल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है, और जब मैं सिटीजनशिप के बारे में बात कर रहा हूं तो संविधान के अंदर जब आप लोगों से बात करता हूं, सातवें शेड्यूल के अंदर में तीन लिस्ट हैं, सेंटर यानी कि यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। तो जो यहाँ पर यूनियन की जो लिस्ट है यहाँ पर, यानी कि एक तरीके से जो सेंटर की सूची है, उसके अंदर आप लोगों को सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा, यानी कि सेंटर इसको टैकल करती है। और हमारे देश में यूएसए की तरह नहीं है, आप लोग ड्यूअल सिटीजनशिप ले सकते हैं, पहले सेंटर की ले लो यूएसए की, फिर अलग अलग स्टेट की सिटीजनशिप ले लो, ऐसा नहीं है। हमारी कंट्री के अंदर जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है कि आप लोगों को अगर सिटीजनशिप लेनी है तो आप लोगों को एक ही सिटीजनशिप रहेगी। अगर आप लोग किसी और देश की सिटीजनशिप जाकर ले लेते हो तो अपने देश की सिटीजनशिप जो है वो ऑटोमेटिकली टर्मिनेट हो जाएगी, यानी कि जैसे ही किसी और देश की सिटीजनशिप बने आप लोग, तुरंत अपनी सिटीजनशिप फिनिश।
यानी कहते हैं झट मंगनी और फट बिया, उधर आप लोगों ने मंगनी की और इधर से आप लोगों की विदाई हो जाएगी तुरंत। तो ये एक तरीके से प्रोविजन है कि हमारे देश में ड्यूअल सिटीजनशिप अलाउ नहीं है, इसलिए यहाँ पर ऐसा होता है। और नंबर तीन जो तरीका है यहाँ पर इसको बोलते हैं डेप्रिवेशन। इसका मतलब यह है कि अगर यहाँ पर कोई बदतमीजी की पराकाष्ठा पार कर रहा है, यानी कि कोई संविधान के खिलाफ जाकर एक तरीके से हरकतें कर रहा है, फ्रॉड कर रहा है कोई देश के अंदर में, तो उसको भी देश निकाला दिया जा सकता है भाई साहब। ऐसे भी प्रोविजन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलते हैं। कई सारे ऐसे लोग हैं जो कि नॉर्मली अपने देश में रहते ही नहीं है, सात साल तक लगातार कहीं और जाकर लेटे हुए हैं। तो यहाँ पर क्या मतलब हो गया भाई साहब आपका, वहीं रहना स्टार्ट कर दो तो तुमको हम लोग वहीं की सिटीजनशिप दिला देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बात की जा रही है इस तरीके से कुछ कुछ प्रोविजन आप लोगों के सामने यहाँ पर within five year of naturalisation बोला गया कि सिटीजनशिप जो है एक तरीके से अगर बात करें यहाँ पर तो इसके लिए भी यहाँ पर प्रोविजन रखा गया है। तो यानी कि कहने का मतलब यहाँ पर यह कि आप लोगों को कई सारे तरीके यहाँ पर देखने को मिलेंगे सिटीजनशिप को रिनाउंस करने के। में से एक ये भी है कि पांच साल अगर आप लोग यहाँ पर विद इन फाइव ईयर अगर आप लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं फिर नेचुरलाइजेशन करते हैं सिटीजनशिप के लिए, तो यहाँ पर अगर उस ड्यूरेशन में दो साल इंप्रिजन हो जाते हैं किसी देश के अंदर में आप लोगों को सजा मिल जाती है, तो आप लोगों को सिटीजनशिप यहाँ पर नहीं मिलेगी, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। अनलॉफुल कोई ट्रेड प्रैक्टिस करे वॉर के टाइम पर तो भी यहाँ पर सिटीजनशिप छीन ली जाती है, यानी कि देश के साथ में गद्दारी कतई बर्दाश्त नहीं है। और अगर है तो अगर कोई ऐसा कोई करता है पाया जाता है तो फिर भाई साहब उसको देश निकाला दिया जाता है। एक इंटरेस्टिंग चीज है यहाँ पर जो कि आप लोग याद रखिएगा। मान लीजिए आप लोगों की शादी हो रखी है, आप लोग है ए और आप लोगों की वाइफ है बी, ए बी की शादी हो रखी है, इनके दो चुन्नू मुन्नू हैं जिसका नाम है एक्स और वाई। चुन्नू मुन्नू चाहते हैं कि देश के अंदर ही रहना है, हमको नहीं जाना है मम्मी पापा के साथ में। मम्मी पापा चाहते हैं कि नहीं बाहर ही जाना है, देश के अंदर रहकर जो इनका काम नहीं चल रहा है, अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी है, बाहर जाकर अपनी जिंदगी को एंजॉय करना है। पर चुन्नू मुन्नू अड़ गए और चुन्नू मुन्नू की जो एज है वो है अट्ठारह साल से नीचे। तो यहाँ पर अपने मम्मी पापा के साथ में इनको जबरदस्ती ले गए, इनको जाना पड़ेगा। तो जैसे ही ये अपने मम्मी पापा के साथ में जाएंगे, चुन्नू मुन्नू जो है वो देश की सिटीजनशिप खो देंगे। ऐसा कुछ है? जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। पर लेकिन एक अपॉर्चुनिटी है चुन्नू मुन्नू के सामने, अगर आगे चलकर इनके मन के अंदर देशभक्ति की भावनाएं जग जाती हैं तो फिर से ये वापस आ सकते हैं देश के अंदर में अट्ठारह साल के होने के बाद में, और फिर से सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इनको आसानी से सिटीजनशिप मिल जाएगी। तो ऐसा भी प्रोविजन है यहाँ पर, जो माइनर बच्चे होते हैं अट्ठारह साल से नीचे के, माँ बाप की सिटीजनशिप जाती है, उनकी सिटीजनशिप चली जाती है, पर लेकिन वो आकर अट्ठारह साल के होने के बाद में फिर से देश के अंदर अप्लाई कर सकते हैं सिटीजनशिप के लिए। दुनिया की जो मैक्सिमम अमीर आदमी है वो अपनी सिटीजनशिप अगर वो छोड़ते हैं तो वो जाकर रहना पसंद करते हैं स्विट्जरलैंड के अंदर में। स्विट्जरलैंड की वादियां उनको पसंद आती है कि अपने देश में कुछ नहीं रखा है, स्विट्जरलैंड के अंदर जाकर जो है वो लाइफ को एंजॉय करते हैं। तो ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो कई सारे रीजन है यहाँ पर किसकी वजह से सिटीजनशिप छोड़ी जाती है। तो पहले बोला मैंने कि जॉब नहीं मिल रही है, रहने लायक कंडीशन नहीं है, जैसे यूक्रेन वगैरह के अंदर में। क्लाइमेट चेंज की वजह से भी लोग जो है अपनी जगह को छोड़कर कहीं और जाते हैं। ये ग्लोबल वेल्थ जो माइग्रेशन रिव्यू के अंदर बताया गया था। और पॉलिटिकल सिचुएशन जैसे श्रीलंका के अंदर देखने को मिली, म्यांमार के अंदर देखने को मिली, अफगानिस्तान के अंदर देखने को मिली, पाकिस्तान के अंदर देखने को मिली, तो ये वो एरिया है जहां से लोग निकलते हैं। जिन लोगों के पास में अच्छा खासा पैसा रहता है वो अपनी सिटीजनशिप छोड़कर निकल लेते हैं, क्योंकि उनको ना तो अपॉर्चुनिटी दिखती है ढंग की यहाँ पर, और इसी के साथ में क्राइम रेट बढ़ता है, तो उनका लगता है कहीं और जाकर रहते हैं। तो स्विट्जरलैंड जैसी कंट्री आप लोगों को नॉर्मली लोगों के लिए बड़ी फेवरेट मानी जाती है। इसी के साथ में कई सारे जो लोग हैं वो एक तरीके से मिडिल क्लास जो सिटीजन है उनको भी कई बार ऐसी चीज़ें फेस करना पड़ती है, तो वो भी यहाँ पर निकल लेते हैं। और कई बार वुमेन और जो चिल्ड्रन है उनकी सेफ्टी के इशू के बेस पर भी आप लोगों को याद होगा, शायद कोई एक्टर था आमिर खान या फिर कौन था मुझे याद नहीं आ रहा एग्जैक्टली, उसने बोला था कि हम लोग सेफ फील नहीं कर रहे हैं देश के अंदर, तो उस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी हुआ था। पर लेकिन ये भी एक रीज़न है जिसकी वजह से लोग जो हैं वो सिटीजनशिप छोड़कर देश के अंदर से निकल लेते हैं। और जो सबसे ज़्यादा न्यूज़ में था अभी जब सिटीजनशिप के बारे में हम लोग बात कर रहे थे तो वो था यहाँ पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 का। छह ऐसी कम्युनिटी जिसमें सिख, बुद्धिस्ट, जैनीज, पारसीज, क्रिश्चियन, ये अगर कहाँ से आते हैं, पाकिस्तान से आते हैं, तो यहाँ पर बांग्लादेश से आते हैं और अफगानिस्तान से आते हैं, तो इनको सिटीजनशिप अलाउ की जाएगी। पहले 11 साल था यहाँ पर, जो कि यहाँ पर टाइम था, अब उसको घटाकर 6 साल कर दिया गया है। और यहाँ पर छूट दी गई है, पासपोर्ट नहीं है, और इसी के साथ में फॉरेनर एक्ट जो लगाया जाता है उससे भी छूट मिली है। तो इसके चलते भी यहाँ पर काफ़ी सारे इशू देखने को मिले, जैसे बांग्लादेशी कई सारे हिंदू इलीगल माइग्रेंट माने जाते हैं, तो उसके चलते अभी बिल भी आप लोगों को देखने को मिला। तो यहाँ पर ये एक्ट कानून बना है यहाँ पर। तो सिटीजनशिप को लेकर कई सारे इशू अभी देश के अंदर चल भी रहे हैं, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कहानी खत्म हो जाती है। बहुत सारे इशू ऐसे देखने को मिलेंगे जहां पर सिटीजनशिप के बारे में बार बार बात की जा रही है कि ये सिटीजनशिप को किस तरीके से आप लोग एक्वायर कर सकते हैं और क्या क्या सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिलती है। UPSC 2021 में बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पर सिटीजनशिप के बारे में, और पूछा गया कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो आप लोग यहाँ पर देखिए, बोला गया there is only one citizenship and one domicile in India, यानी कि आप लोगों के, आप लोगों ने देखा होगा कि सिटीजनशिप के बारे में बात करते हैं, आप लोगों के पास में एक है, और जो आप लोग जो मूल आधार जो प्रमाण पत्र आप लोग बनवाते हैं वो भी आप लोगों को एक देखने को मिलता है, ये बात यहाँ पर बोली गई है। ठीक है, अगर इससे आप लोग बोलोगे तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं ये दो स्टेटमेंट आप लोग कट कर सकते हैं, यानी कि या तो पहला सही है या फिर यहाँ पर तीसरा सही है। ठीक है, इससे आप लोग समझ सकते हैं कि सेकंड स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पर गलत हो गई। अगर आप लोग कॉमन सेंस लगाएंगे, बोला गया citizen by birth only can become the head of state, यानी कि अगर किसी को हेड ऑफ स्टेट यानी कि प्रेसिडेंट बनना है वो इंडिया के अंदर ही पैदा होगा तो ही बनेगा, ऐसा हमारे देश के अंदर नहीं है, ऐसा यूएसए के अंदर में है। अगर कोई नेचुरलाइजेशन से हमारे देश के अंदर में सिटीजनशिप लेता है तो वो भी प्रेसिडेंट बन सकता है। यूएसए के अंदर ऐसा होना जरूरी है कि उसी की जमीन पर पैदा हुआ वो इंसान वही जो है वहां का प्रेसिडेंट बनेगा। ठीक है, कोई फॉरेनर जो है उसको अगर ग्रांट की जाती है citizenship can not be deprive of its under any circumstances, यानी कि वो कुछ भी हरकतें कर ले पर लेकिन उसकी सिटीजनशिप नहीं जाएगी अगर वो देश की सिटीजनशिप ले लेता है। अभी क्या बताया मैंने, लात मारकर भगा जाएगा अगर कोई संविधान के खिलाफ जाकर बदतमीजी काटता है, कोई उल्टी सीधी देश के अंदर हरकतें करता है, तो अगर कुछ ऐसी हरकतें करता है तो ये स्टेटमेंट भी यहाँ पर गलत हो गई।
तो इस तरीके से आप लोग देखते हैं UPSC का टफ से टफ क्वेश्चन भी आप लोग आसानी से सोल्व कर सकते हैं अगर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आप लोगों के माइंड में आप लोगों को देखने को मिलती है। तो इस तरीके से आप लोगों को प्रिपरेशन करनी है कि कोई भी डाउट आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। तो कैसा लगा टॉपिक जरूर बताना। आप लोग इसको देखिए, कोई भी अगर टॉपिक में कहीं भी डाउट होता है तो आप लोग पूछ लिया करो, और कभी भी पॉलिटी का कोई टॉपिक आता है तो आप लोग जाकर पॉलिटी के लेक्चर जरूर देखा करो। पॉलिटी बाय वीर सर्च कर लेना, लक्ष्मीकांत की किताब जो है वहां पर आप लोगों के लिए कंप्लीट करा रखी है, कोई भी डाउट आप लोगों को उससे रिलेटेड नहीं होगा, ठीक है। और इसी के साथ में फीडबैक जरूर दिया करो, लाइक या डिसलाइक कर कर आप लोग बता सकते हो कि लेक्चर कैसा लगा। एक सेकंड लगेगी, इससे मुझे पता चल जाएगा कि आप लोगों को कितना अच्छा लगा, ठीक है। और बाकी कमेंट बॉक्स में पूछना अगर कोई डाउट हो तो, डाउट साथ में लेके बिल्कुल नहीं जाना है, ठीक है। दोस्तों इस आर्टिकल में मैं आप लोगों से बात करूंगा नॉर्थ ईस्ट के एक राज्य जिसका नाम है मेघालय की। नॉर्मली आप लोगों ने सुना होगा, सुना क्या इसके बारे में तो आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं वहाँ पर कई बार कई सारी चीज़ों को लेकर प्रोटेस्ट होते रहते हैं। कई बार कई सारी यहाँ पर जो कम्युनिटी पाई जाती हैं उनको ये लगता है कि यार हमारा ना अलग राज्य होना चाहिए, हमारी एक अलग से आइडेंटिटी होनी चाहिए। अगर यहाँ पर मैं आप लोगों से बात करूँ मेघालय के बारे में तो मेघालय में भी आप लोग कुछ ऐसा ही नज़ारा देखने को मिलेगा आज की डेट में। नज़ारा क्या है वो नज़ारा आप लोगों को बताएंगे ये तीन पर्टिकुलर एरिया। एक का नाम है यहाँ पर गायरो, दूसरे का नाम है खासी और तीसरे का नाम है जैंतियाज। ये पर्टिकुलर ट्राइबल कम्युनिटी के हिली एरिया आप लोगों को देखने को मिलेंगे जिसके बेस पर मेघालय को डिवाइड किया गया है। मेघालय के अंदर जो ये आर्टिकल मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूँ ये है खासी जो पर्टिकुलर एरिया है उनके बारे में। उनका ये मानना है कि यार जब हम लोगों ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, ये एक ऐसा शब्द है जो कि आप लोगों ने कई बार पहले भी सुना होगा, जब भी हम आर्टिकल 370 के बारे में बात करते हैं तो ये शब्द ऐसा है इसके बिना जो है बात होती नहीं है। रीज़न क्या है? रीज़न यहाँ पर यह है कि 1947 में जब हमारा देश आज़ाद हो रहा था तो दो पार्ट में ये डिवाइड हो गया, एक साइड में आ गया इंडिया और दूसरी साइड में आ गया पाकिस्तान। हालांकि पाकिस्तान भी अकेला नहीं था, एक साइड में आप लोगों को बांग्लादेश देखने को मिला और एक साइड में पाकिस्तान। जो यहाँ पर बांग्लादेश था उसको आप लोग ईस्ट पाकिस्तान बोलते थे और जिसको पाकिस्तान बोलते हैं उसको हम लोग वेस्ट पाकिस्तान बोला करते थे। इतनी तो ये एक नॉर्मल बात होगी। अभी यहाँ पर फंडा क्या है, जब यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन के बारे में हम लोग बात करते हैं तो ये एक ऐसा रीजन है जो कि अपने आप को इंडिपेंडेंट रखना चाहता था। ना तो चाहता था ये पाकिस्तान में जाकर मिले और ना ही इसको पसंद था कि ये बांग्लादेश में जाकर मिले, सॉरी इंडिया में जाकर मिले, यानी कि पाकिस्तान के पार्ट हो गए ना बांग्लादेश और पाकिस्तान, तो बेसिकली ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान। तो इंडिया और पाकिस्तान के बारे में हम लोग जब बात करते हैं तो जम्मू एंड कश्मीर वो है इंडिपेंडेंट रहना चाहता था। तो राजा हरि सिंह के द्वारा अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर किया गया। तो पाकिस्तान ने यहाँ पर अटैक कर दिया, डायरेक्टली अटैक नहीं किया, एक तरीके से जो लोकल कम्युनिटी होती है उनको साथ में लेकर ये एक तरीके से ट्राइबल अटैक भी आप लोग इसको बोल सकते हो एक तरीका। तो यहाँ पर हरि सिंह को लगा कि अब जो है जान फंस गई, तो उनके द्वारा तुरंत जो है हमारी कंट्री में यानी कि इंडिया से मदद मांगी गई।
तो यहाँ पर उस टाइम पर बोला गया कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करो पहले। इसका मतलब ये था कि अब हम तुमको मदद देंगे, इसका मतलब ये है कि तुम इस पर साइन कर दोगे तो जम्मू एंड कश्मीर जो है वो हमारा पार्ट है और हमको उसको प्रोटेक्ट करने का पूरा अधिकार है। तो यानी कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर जो साइन हुआ उस टाइम पर, तो इसको लेकर भी कई सारे विवाद है कि यहाँ पर प्रेशर डालकर इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर साइन लिया गया इंडिया के द्वारा। तो बहुत सारी ऐसी बातें आप लोगों को देखने को मिलती है। पर प्रेजेंट टाइम पर जो सबसे इंपॉर्टेंट सिचुएशन है वो ये है, अगर आप लोग यहाँ पर इसको समझना चाहते हैं कि ऐसे ही कई सारे इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो है वो कई सारे एरिया के साथ में साइन किए गए थे। तो अभी यहाँ पर ये चाहते हैं कि वो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन में जो भी हम लोगों ने उस टाइम पर डील रखी थी, जो साइन किए गए थे, उसको फिर से रीविजिट किया जाए और जो भी वहाँ पर उस टाइम पर बातें थी वो अब फिर से मॉडिफाइड की जाए यहाँ पर, ताकि इनको और ज़्यादा पावर मिल सके। इसके चलते अभी मेघालय के अंदर में यहाँ पर मीटिंग बुलाई गई है कि यार देखो घर की बात है, घर में ही सुलझा लेते हैं, बाहर जाकर कर रहे हैं क्या है, तो अपने आप आपस में बैठकर बात कर लेते हैं, दो भाइयों की लड़ाई है तो उसको सुलझा लेते हैं। तो अभी यहाँ पर जो खासी जो डोमेन वाले एरिया के जो लोग हैं वो यहाँ पर चाह रहे हैं कि लगभग सेवन डेकेड पहले, यानी कि लगभग सत्तर साल पहले यहाँ पर जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो साइन किया गया था उसको रीविजिट किया जाए। और यहाँ पर ये चाहते हैं कि एक तरीके से एक फेडरेशन ऑफ खासी स्टेट जो है वो यहाँ पर फॉर्म किया जाए। मतलब क्या है, मतलब यहाँ पर एक ही एक तरीके से थोड़ी बहुत अपनी डिसीजन मेकिंग पावर ये चाहते हैं। अगर मैं आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पर इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊं, जहां से आप लोग कई बार क्वेश्चन भी एग्जाम में बनते हैं और शायद आप लोगों को कईयों को इसके बारे में पता भी होगा। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब यह है कि आज की डेट में ऐसा नहीं है कि हमारी कंट्री में आर्टिकल 370 ही एक ऐसा स्पेशल आर्टिकल था जो कि जम्मू एंड कश्मीर के लिए हम लोगों ने यहाँ पर प्रोवाइड करा रखा है। कई सारे स्पेशल प्रोविजन आप लोगों को अलग अलग राज्य के लिए भी हमारे देश में देखने को मिल जाते हैं और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। ये अक्सर State PCS के अंदर तो कई बार मैच करने के लिए भी आ जाते हैं। जैसे कि अगर आप लोगों से बोला जाए तो ये सारे के सारे आर्टिकल आप लोगों को आप लोगों को आर्टिकल 371 के अंदर देखने को मिलेंगे। 371, 371, 371, यानी कि सारा प्रोविजन जो है वो 371 के अंदर में है, पर लेकिन इनको अलग अलग पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। जैसे कि 371A के अंदर आप लोगों को नागालैंड देखने को मिलेगा, 371B के अंदर आप लोगों को आसाम, सी के अंदर मणिपुर, इसी के साथ में अगर आप लोग इधर आएंगे डी के अंदर आंध्र प्रदेश। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर नंबरिंग देख सकते हैं। ई के अंदर आंध्र प्रदेश हो गया यहाँ पर, और यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा मिजोरम हो गया, इसी के साथ में जी के अंदर में, और यहाँ पर आप लोगों को 371 एफ के अंदर में सिक्किम, एच के अंदर में अरुणाचल प्रदेश, और यहाँ पर ये हैदराबाद और कर्नाटका, ये 371 जे, और 371 जो यहाँ पर मेन 371 है वो महाराष्ट्र और गुजरात के बारे में बात करता है। अब कईयों को यहाँ पर एक कंफ्यूजन हो गया यार 371 डी में भी आंध्र प्रदेश लिखा हुआ है, 371 ई में भी आंध्र प्रदेश लिखा हुआ है, मतलब ये तो गलती से प्रिंट हो गया यार, गलती से प्रिंट नहीं हुआ है, ये इसका पार्ट है।
371 जो डी आंध्र प्रदेश वाली बात यहाँ पर की जा रही है, इसका मतलब है कि कुछ यहाँ पर जो स्पेशल प्रोविजन है वो आंध्र प्रदेश स्टेट से रिलेटेड है, यानी कि आंध्र प्रदेश राज्य से रिलेटेड है। पर 371 जो ई है यहाँ पर ये ये बात करता है सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो कि आंध्र प्रदेश के अंदर जो स्टेब्लिश की गई उससे रिलेटेड स्पेशल प्रोविजन यहाँ पर रखे गए हैं। ये सारी की सारी जो चीजें यहाँ पर दी गई हैं स्पेशल प्रोविजन के तहत यहाँ पर, ये एक तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो टेम्परेरी तौर पर है। ये स्पेशल प्रोविजन टेम्परेरी रहते हैं जो यहाँ पर आप लोगों को पार्ट जो हमारे संविधान के अंदर जब आप लोग जाओगे तो 21 के अंदर आप लोगों को यहाँ पर ये चीजें नजर आती हैं। देखिए होता क्या है, कई सारे लोग जो है उनका अलग अलग नेचर होता है, तो अगर उनको साथ में रखना है तो उनको थोड़ा सा सपोर्ट प्रोवाइड कराना है ताकि चल कल को चलकर कोई दिक्कत यहाँ पर न देखने को मिले। तो इसलिए यहाँ पर कुछ कुछ प्रोविजन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं जो कि यहाँ पर स्पेशल प्रोविजन आप लोगों के सामने निकल कर आ रहे हैं। अभी हम लोगों ने यहाँ पर जो बातें की है पर्टिकुलर एरिया के बारे में हम लोगों ने बातें की, तो यहाँ पर आप लोगों को नॉर्थ ईस्ट का आसाम, नागालैंड देखने को मिल रहा है, मणिपुर है यहाँ पर, सिक्किम भी है। इसी के साथ में अगर आप लोग यहाँ पर बात करेंगे और दूसरे राज्य हैं जैसे कि अरुणाचल प्रदेश हो गया, पर लेकिन यहाँ पर कहीं पर भी आप लोगों को मेघालय देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसी के चलते यहाँ पर ये चाह रहे हैं कि कुछ स्पेशल प्रोविजन जो है हमको भी यहाँ पर दिया जाए यार। किसके बेस पर इनके द्वारा बोला गया? इनके द्वारा बोला गया जब 371 ए के अंदर में जो नागा कम्युनिटी है उनको आप लोग स्पेशल प्रोविजन दे सकते हैं, तो फिर खासी कम्युनिटी में क्या ऐसी दिक्कत है कि आप लोगों के गले में खांस फट जाती है जब हमारे स्पेशल प्रोविजन के बारे में आप लोग बात करते हो। और एक बात आप लोगों को और देखने को मिलती है, कई बार आप लोगों ने सुना होगा कि हाथ लगा पर मुंह ना आया, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि अगर बात करूं सिक्स शेड्यूल के बारे में जो कि संविधान के अंदर एक स्पेशल प्रोविजन यहाँ पर देकर आता है, मैंने आप लोगों को बोला था यहाँ पर ए टी एम, ठीक है। तो ए टी एम जो है एम का आप लोग स्क्वायर कर दीजिए, यानी कि ए टी एम तो है पर लेकिन ए टी एम के अंदर मनी नहीं है, यानी कि मणिपुर नहीं है। तो क्या क्या है यहाँ पर, ए का मतलब हो गया आसाम, टी का मतलब हो गया त्रिपुरा, एम का हो गया मेघालय और एम का हो गया मिजोरम, मणिपुर नहीं है यहाँ पर। तो ये जो चार राज्य हैं जिसके ऊपर कईयों बार आप लोगों को यहाँ पर फोकस देना पड़ता है जब एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, ये चार राज्य अपने आप में ही काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट राज्य हैं और ये अपने आप को स्पेशल प्रोविजन देते हैं। किसके तहत? यहाँ पर ये शेड्यूल 6 के अंदर में, ये अपने आप नहीं देते हैं, इनको संविधान देते हैं। तो यहाँ पर जब स्पेशल प्रोविजन की बात आती है मेघालय के लिए भी, तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि ये यहाँ पर बॉडी तो है हमारी जिसको के एच ए डी सी बोलते हैं, यानी कि खासी हिलीज जो यहाँ पर ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, पर लेकिन इसके पास में लेजिस्लेचर की पावर नहीं है। लेजिस्लेचर मतलब एक तरीके से लेजिस्लेट करना, यानी कि कानून बनाना, अपना खुद का कानून बनाना, उसकी पावर यहाँ पर नहीं है। तो ये चाह रहे हैं कि हमको भी वो पावर मिलनी चाहिए। स्पेशल प्रोविजन जो अंडर आर्टिकल 244 या फिर 275 जो है कॉन्स्टिट्यूशन के, उसके तहत आप लोग हमको भी ऑटोनोमस एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू यहाँ पर ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जो है उसके तहत यहाँ पर हम लोग को पावर दी जाए अपने पर्टिकुलर एरिया में अपने आप को एक तरीके से जुडिक्शन करने की, यानी कि कानून बनाने की। तो सारा जो मुद्दा है वो यहाँ से निकल कर आ रहा है। तो उसी के चलते यहाँ पर ये ऐसी ऐसी बातें उठा रहे हैं और ऐसा नहीं है कि यहाँ पर यही बातें उठा रहे हैं। आप लोगों को पता है कि अलग अलग एरिया में अलग अलग स्पेशल कैटेगरी रखी जाती है, जिसके चलते यहाँ पर कई बार आप लोगों ने इनके बारे में सुना भी होगा कि ट्राइबल कम्युनिटी जो है वो बार बार एक एक करे आप लोगों ने ग्रेटर नागालिज्म की बात की जा रही है, वो अलग अलग एरिया के राज्यों को मिलाकर अपने आप में एक नया राज्य बनाना चाहते हैं। तो कई बार नॉर्थ ईस्ट में कई सारी ऐसी इंसर्जेंसी देखने को मिलती है जिसकी वजह से हम लोगों को कई सारी दिक्कतें फेस करनी पड़ती है। ये कुछ ऐसी बेसिक और इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जिनके बारे में आप लोगों को थोड़ा सा पता होना चाहिए जरूर कि हमारा जब देश बन रहा था तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि अपने देश के बारे में कि कहाँ से निकल कर आया, पैदा कैसे हुआ, हमारे देश में जो कानून व्यवस्था है वो कहाँ से निकल कर आई। तो उस टाइम पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था जो कि अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया था 1935 का। आप लोगों को पता होना चाहिए कि हमारा संविधान जो बनाया गया है उसमें मैक्सिमम पार्ट जो है वो इसी कानून से यहाँ पर लिया गया है। तो ये जो कानून है यहाँ पर ये एक तरीके से एक लीगल डॉक्यूमेंट माना जाता है हमारी कंट्री के अंदर में, जब भी हम लोग संविधान से रिलेटेड बातें करते हैं। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है, जब भी आप लोग हिस्ट्री पढ़ोगे, मॉडर्न हिस्ट्री, तो भी आप लोग इसके बारे में पढ़ोगे, आप पॉलिटी पढ़ोगे तो भी आप लोग इसके बारे में पढ़ोगे, ठीक है। या फिर मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात करें तो ये मैंने पॉलिटी के अंदर आप लोग काफ़ी डिटेल में कवर कराया था जब पॉलिटी पढ़ाई थी, ठीक है। तो जाकर सर्च भी कर सकते हैं, पॉलिटी की सारी वीडियोज अवेलेबल हैं यूट्यूब के ऊपर ही। तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो मैं आप लोगों को अभी बता रहा हूँ, इसमें सबसे बड़ी बात क्या होती है कि तुम अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जी सकते हो, छोड़ के कुछ चीज़ों को। कुछ चीज़ें क्या हैं, जैसे कि डिफेंस हो गया, एक्सटर्नल अफेयर जो एक तरीके से रिलेशन हो गए, और कम्युनिकेशन हो गया। यानी कि ये चीज़ें ऐसी हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में चली जाएगी, बाकी तुम जो है अपनी चीज़ों को देखोगे। आर्टिकल 370 जो था, जो अभी हटाया गया है रिसेंटली, उसमें भी यही प्रोविजन आप लोगों को देखने को मिलते थे। उसमें क्या था, उसमें यह था कि यार ये चीज़ें हमारे हाथ में दे दो, बाकी का तुम अपने आप देख लो, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पर जब हम लोग काम करते हैं तो वहाँ पर चीज़ों को हम लोग को थोड़ा सा मैनेज करना पड़ता है। तो ऐसा नहीं है कि कोई पर्टिकुलर पर्सन जो है वो आकर अपनी दादागिरी चलाने लगे हमारे देश के अंदर में, तो पहले सेंट्रल गवर्नमेंट उसको फेस करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं किसी भी राज्य को आकर कोई पीट के चला जाएगा, ठीक है। तो यानी कि पहले पापा से मिलेगा तभी बच्चों तक बात पहुंचेगी। अगर बात करें इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन और मेघालय के बारे में, तो ये आज की बात नहीं है, उन्होंने कहते हैं बहुत पुराने समय की बात है। एक राजा हुआ करता था और उस राजा के कई सारे रजवाड़े हुआ करते थे, तो उसमें सबको इकट्ठा करके हम लोगों ने एक राज्य बना दिया। तो यहाँ पर जो 15 अगस्त 1947 और इसी के साथ में ये 19 मार्च 1948 में ये पर्टिकुलर क्या हुआ, साइन किया गया यहाँ पर डोमिनियन ऑफ, एक तरीके से डोमिनियन ऑफ इंडिया बिटवीन 15 से लेके और ये यहाँ पर 19 मार्च 40, ये 47 से लेके 48 तक, ठीक है। तो यहाँ पर मेघालय जो है उस टाइम पर तीन पार्ट में यहाँ पर डिवाइड किया गया, खासी, गारो और जैंतिया। तो यहाँ पर जो खासी है ये 25 हिम्स यानी कि स्टेट ऐसे थे जिनको मिलाया गया, तो फेडरेशन ऑफ खासी स्टेट्स इसको बोला जाता था। तो इनके द्वारा ट्रीटी साइन की गई गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। और आप लोगों को पता है हमारी कंट्री के last governor general of India कौन थे, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है आप लोगों से, एक का क्वेश्चन मैं पूछता हूँ, दूसरे का आंसर खुद बताता हूँ। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा जाए last governor general of India कौन थे, तो चक्रवर्ती राजगोपालचारी जो यहाँ पर लास्ट गवर्नर जनरल बने। पर लेकिन पूछ ले लास्ट इंग्लिश गवर्नर जनरल कौन थे, तो ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बन जाता है। तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो है वो साइन किया जा रहा था यहाँ पर, तो उस टाइम पर एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि इनडायरेक्ट वे में बोला जाए तो यहाँ पर ये एक करता धरता थे यहाँ पर हमारे देश के, जब तक हमारे देश में एक प्रॉपर व्यवस्था स्टार्ट नहीं हो गई, तो इनके साथ में मिलकर यहाँ पर इसको साइन किया गया था उस टाइम पर। तो इसी इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन को ये रीविजिट करने की बात कर रहे हैं कि हाँ यार उस टाइम पर सही है, चीज़ें हो गई थी जैसे भी हुई, पर लेकिन अब जो है इसको थोड़ा सा विजिट कर लेना चाहिए ताकि चीज़ें जहाँ पर हमको गलत लग रही है उनको सुधारा जा सके। अगर बड़े ही आसान से और सिंपल से शब्दों में मैं आप लोगों को यहाँ पर समझाऊं तो एक शब्द यूज किया था कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। सिंपल शब्दों में याद रखिएगा कि आर्टिकल 371 ए जो है वो यहाँ पर बात करता है नागालैंड नागा कम्युनिटी के बारे में। तो उनको जो पावर मिली हुई है लोकल एरिया में, सिविल और क्रिमिनल अपने उनके जस्टिस के अधिकार मिले हुए हैं अपने खुद के, वो अपने जो नहीं होते कस्टम फॉलो करना, अपनी कल्चर फॉलो करना, उसके हिसाब से उसके बेस से वो अपने डिसीजन ले पाते हैं। तो सेम पैटर्न यहाँ पर अगर बात करें, ये चाहते हैं यहाँ पर खासी जो पर्टिकुलर कम्युनिटी है उनके पास में ऐसे भी अधिकार है जिसमें वो लैंड वगैरह भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लोकल एरिया के रिसोर्सेज भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये चाहते हैं कि सेम अधिकार जो है वो हमको भी मिले। तो ये है यहाँ पर कंप्लीट इसका जिस्ट। एक अगर एक नहीं एक तरीके से कंप्लीट आर्टिकल को अगर चाहते हैं एक अपनी पॉकेट में आप लोग रखना जरा सी एक पर्टिकुलर डेफिनेशन के साथ में कि आखिर क्या इसका जिस्ट था, तो वो ये है यहाँ पर ये, ठीक है। तो यानी कि हमको भी उनके जैसे अधिकार दो, ये है बात। तो ये कंप्लीट आर्टिकल आप लोग यहाँ पर upsc का जो प्रीलिम्स है और जीएस पेपर 2 जो पॉलिटी वाला सेक्शन है उसके साथ में आप लोग कनेक्ट करके देख सकते हैं। अभी यहाँ पर वैसे तो ये आर्टिकल कंप्लीट हो जाता है, पर लेकिन अगर आप लोग चाहें थोड़ा सा आदिवासी कम्युनिटी के बारे में पढ़ना तो वो भी इसके साथ में आप लोग एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ऐड कर कर पढ़ सकते हैं, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक वो बन जाता है। अगर आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन के बारे में बात करूँ तो ऑलरेडी क्वेश्चन एग्जाम में यहाँ पर पूछे जा चुके हैं, आप लोग देखते हैं। तो कई सारे क्वेश्चन मैं भी आप लोग अटेम्प्ट करवाऊंगा यहाँ पर, और कुछ क्वेश्चन आप लोगों यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो थोड़ी सी और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बताता हूँ जिसके साथ में आप लोग इन क्वेश्चन को भी आंसर अच्छे से कर पाओगे, और काफ़ी कुछ जो पुराने क्वेश्चन ही मैंने डिस्कस कर रखे हैं वो भी होंगे, तो यानी कुछ नया और कुछ पुराना, सारा मिक्सचर शानदार रहेगा, ठीक है। तो ये एक तरीके से आप लोग सेकंड टॉपिक बोल सकते हैं यहाँ से, और वैसे मैं एक्सटेंडेड ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूँ, ओके। जब हम लोग बात करते हैं ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में, हिंदी में हम लोग बोलते हैं आदिवासी। तो आदिवासी लोग वो होते हैं जो कि अपनी खुद की culture, economy, religious practice follow करना पसंद करते हैं। उनको इससे ज़्यादा मतलब नहीं है कि हमारा देश आज़ाद हो चुका है, हमने संविधान बना लिया है, हम लोग मंगल पर अपना मिशन भेजने वाले हैं। उनकी अपनी पर्सनल लाइफ है, अपने खुद के इश्यूज हैं, उनके अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे हैं। और बहुत सारे ऐसे ट्राइबल कम्युनिटी के लोग भी हैं, जैसे आप लोगों ने सुना होगा जारवाहा ट्राइबल कम्युनिटी, सेंटिनलीज जो कि अंडमान निकोबार वाले एरिया में पाई जाती है, वहां पर तो जो लोग हैं उनको अब तक एक तरीके से जो पुराने टाइम पर होते थे ना, जैसे खेती करना नहीं जानते थे, बस जंगल पे जो पेड़ पौधों पे से फल फ्रूट्स मिले वो खा लिए, और उसी के साथ में ऐसा था एक तरीके से मछली वगैरह पकड़ ली थोड़ी बहुत और अपना एक तरीके से शिकार विकार कर कर जिंदा रह लिए। तो वो वाली ज़िंदगी वो आज भी इंजॉय कर रहे हैं। तो जब हमारे संविधान निर्माताओं से पूछा गया कि यार जो ट्राइबल कम्युनिटी है उनको कैसे लेकर चलना चाहते हैं, तो यहाँ पर उसमें भी कई सारी बातें यहाँ पर की गई। हालांकि स्टार्टिंग में अगर आप लोग बात करें, हम लोगों ने एक ही प्रोविजन रखा है यहाँ पर, पर लेकिन आगे चलकर हम लोगों ने शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब जो है हम लोगों ने इसको अलग अलग कर दिया, क्योंकि शेड्यूल कास्ट जो है वो यहाँ पर उसकी अलग एक लेवल है सोसाइटी के अंदर में, शेड्यूल ट्राइब जो है वो बिल्कुल एक अलग लेवल है, तो दोनों को साथ में लेकर चलना पॉसिबल नहीं हो पा रहा था। तो आगे चलकर यहाँ पर इनको अलग कर दिया गया, पर लेकिन स्टार्टिंग में एक ही जगह यहाँ पर रखा गया था। कल्चर एक डिफरेंट है यहाँ पर, तो उसके चलते ध्यान में रखते हुए संविधान निर्माताओं को पता था, इसीलिए संविधान में रिलेटेड आर्टिकल देखने को मिलेगा, जैसे आर्टिकल 366 वो डिफाइन करता है कि ट्राइबल कम्युनिटी है, ठीक है, एक तरीके से ऐसे ग्रुप हमारे देश के अंदर में है। आर्टिकल 342 जो है वो शेड्यूल्ड ट्राइब के बारे में पर्टिकुलरली बात करता है कि हाँ भाई साहब आने वाले टाइम में अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पर इनके लिए अलग से आप लोग प्रोविजन कर सकते हो। तो पूछ ले कोई आप लोगों से कि हमारी कंट्री में आर्टिकल जो 342 है यानी कि 342 जो है वो स्पेसिफिकेशन जो बातें करता है ट्राइबल या फिर ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में, ठीक है। तो एक तरीके से संविधान के अंदर शेड्यूल्ड ट्राइब से रिलेटेड आप लोगों को चीज़ें देखने को मिल जाती हैं कि किस राज्य में या फिर किस यूटी में जो ट्राइबल कम्युनिटी देखने को मिलती है, तो उससे रिलेटेड जो पावर है कि आप लोग इनसे रिलेटेड प्रोविजन बना सकते हैं। अगर सबसे इंटरेस्टिंग बात मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊँ, आप लोग थोड़ा सा सुन के यहाँ पर एक तरीके से हैरान भी होंगे और थोड़ा सा आप लोगों का इंटरेस्ट भी यहाँ पर जनरेट होगा। अकॉर्डिंग टू द सेंसस, यानी कि जो जनगणना है 2011 की, उसके हिसाब से अगर बात करूं, कोई आप लोगों से पूछ ले कि हमारे देश में टोटल ट्राइबल कम्युनिटी कितनी है, तो टोटल जो पॉपुलेशन हमारे देश में है उसमें से लगभग साढ़े आठ प्रतिशत जो है आप लोग बोल सकते हैं वो ट्राइबल कम्युनिटी है। ये जनगणना 2011 की बात कर रहा हूं मैं आप लोगों से, तो बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन बन सकता है। 97% जो है आज के डेट में वो गाँव वाले एरिया में रहते हैं, एक तरीके से बोल सकते हैं आप लोग, ठीक है। कुछ पोर्शन ऐसे हैं जो कि आप लोगों को देखने को मिलेगा 10.03%, ये अर्बन एरिया में भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कुछ ऐसे नहीं जैसे आप लोगों ने सुना होगा कि यार हाँ, जैसे कि मेरा बोलो तो मैं शहरी भी हूँ, मैं शहरी भी हूँ और मैं गांव का भी हूँ, यानी कि यानी कि मैं दोनों जगह जाकर रहता हूँ। तो बहुत सारे ऐसे कॉमन भी आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। आज भी मेरा गाँव है, वहाँ पे घर है, मम्मी पापा रहते हैं वहाँ पर, क्योंकि मुझे इंटरनेट की अवेलेबिलिटी चाहिए होती है, ये सारी चीज़ें चाहिए होती हैं और थोड़ा अपना भी जो चीज़ें चलती हैं बाहर, तो इसलिए मुझे बाहर रहना पड़ता है एक तरीके से। इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। अगर बात करूं अगर डेकेडल, डेकेडल मतलब एक दशक के अंदर में, दशक मतलब 10 सालों के अंदर में जो ग्रोथ आया है ट्राइबल पॉपुलेशन के मामले में 2001 से लेके 2011 तक का, तो ये 23.66% आप लोगों को देखने को मिलेगा। यानी कि ट्राइबल जो आदिवासी कम्युनिटी की जो पॉपुलेशन है वो ज़्यादा बढ़ी है एज कंपेयर टू अगर हम लोग अपनी जो अब पॉपुलेशन के बारे में बात करें। हमारी पॉपुलेशन लगभग 17% के करीब आप लोगों को देखने को मिलेगा ग्रोथ हुआ है, जबकि ट्राइबल कम्युनिटी की जो है वो 23% का ग्रोथ आप लोगों को देखने को मिलेगा। यानी कि एक तरीके से उनकी कम्युनिटी में ज़्यादा ग्रोथ हुई है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। अब बात करते हैं सेक्स रेशियो के बारे में। सेक्स रेशियो के बारे में मतलब अगर बात करते हैं सेक्स रेशियो तो इसको डिफाइन करने का एक पैमाना हम लोगों ने मान रखा है। पैमाना मतलब क्या है, यानी कि अगर हम लोग सेक्स रेशियो देखेंगे कि 1000 लड़के हैं उन पे कितने लड़कियां हैं, यानी कि अगर हम लोग शादी कराने आ जाएं एक लड़के का एक लड़की के साथ में, तो क्या यहाँ पर सब लड़कों की सब लड़कियों के साथ में शादी हो जाएगी, तो इसको बोलते हैं सेक्स रेशियो। तो ओवरऑल पॉपुलेशन जो है यहाँ पर वो 940 देखने को मिलेगा फीमेल। अगर बात करते हैं मेल के हिसाब से, शेड्यूल ट्राइब के अंदर में आप लोगों को यहाँ पर 990 के करीब यहाँ पर देखने को मिलता है। यानी कि शेड्यूल ट्राइब की जो यहाँ पर पॉपुलेशन का सेक्स रेशियो है वो ज़्यादा अच्छा है एज कंपेयर टू हम जैसे पढ़े लिखे लोगों के कंपेयर में। यानी कि वो भ्रूण हत्याएं जैसी चीज़ें आप लोगों को वहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी, लड़कियों को गर्भ में मारने वाली चीज़ें वहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी। तो उनको अगर कोई बच्चा हो गया तो फिर वो सही है, ठीक है। आर आर मूवी देखी आप लोगों ने, बड़ी ही शानदार मूवी है। आप लोगों ने देखा होगा अपने एक बच्चे के लिए, एक लड़की के लिए यहाँ पर वो कितना बड़ा तांडव क्रिएट कर देते हैं। वो वाला सीन तो बड़ा ही खतरनाक है, जो जाकर नहीं पूरा पूरे जंगल के शेर और वो भालू वगैरह पकड़ के पूरा उसमें छोड़ देता है उसके अंग्रेजों के महल में ले जाकर, वो वाला बड़ा खतरनाक सीन लगता है। तो आप लोग उससे समझ सकते हैं कि एक तरीके से वहाँ पर कितने अच्छे से एक आप लोग एक यूनिटी बोल सकते हैं। और इसी के साथ में वहाँ पर मेल और फीमेल वाला जो एक डिवाइड होता है वो भी काफ़ी कम आप लोगों को देखने को मिलता है। तो बच्चे को बच्चे की तरीके से वहाँ पर वो ट्रीट करते हैं, ये आप लोग बोल सकते हैं। ये बड़ा ही प्यारा सा पॉइंट है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। अभी आप लोगों से मैं पूछ लूँ कि हमारे देश में जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो सबसे ज़्यादा कौन से राज्य के अंदर पाई जाती है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कम से कम पांच सबसे ज़्यादा ट्राइबल पॉपुलेशन वाले राज्य कौन से हैं। तो पहले नंबर पर आता है मध्य प्रदेश, दूसरे नंबर पर आता है महाराष्ट्र, तीसरे नंबर पर आता है उड़ीसा, चौथे नंबर पर आता है राजस्थान और पांचवें नंबर पर आता है गुजरात। मतलब जब मैं पहली बार पढ़ा था कि ऐसा ऐसा कुछ है तो मुझे यकीन हुआ, मैंने कहा महाराष्ट्र में ट्राइबल कम्युनिटी कम्युनिटी पाई जाती है और गुजरात के अंदर में भी, यानी ऐसा लगता है सुनने में कि काफ़ी डेवलप राज्य हैं और एक तरीके से काफ़ी एक नहीं बॉलीवुड इंडस्ट्री के बारे में हम लोग बात करते हैं और गुजरात के डेवलपमेंट मॉडल के बारे में बात करते हैं। पर लेकिन यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं कि टॉप फाइव राज्यों में इनके नाम आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। बाकी झारखंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल और कर्नाटका ये आप लोगों को यहाँ पर नजर आएंगे। जब हम लोग बात करते हैं कि टेन टॉप राज्य जहां पर ट्राइबल कम्युनिटी पाई जाती है। पहले वाली स्लाइड में मैंने बात की कौन से राज्य में पॉपुलेशन ट्राइबल पाई जाती है सबसे ज्यादा, ये बात की। पर लेकिन अगर बात करें एरिया में, मान लीजिए एक एरिया यहाँ पर है, ये है एरिया, ठीक है, ये एरिया मान लीजिए दस स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, ठीक है, ये यहाँ पर दस स्क्वायर किलोमीटर का एरिया हो गया, तो मान लीजिए इसमें जो है पांच आदमी पाए जाते हैं इतने बड़े एरिया में।
पर लेकिन एक एरिया हो गया यहाँ पर एक स्क्वायर किलोमीटर का, उसमें अकेले में ही सौ आदमी पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा हो गया यहाँ पर, यानी कि कम एरिया में ज़्यादा लोग पाए जा रहे हैं। तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो ऐसे कौन से राज्य हैं जहां पर हाई कॉन्सेंट्रेशन है, यानी कि हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन, यानी कि कम एरिया में ज़्यादा लोगों का रहना शेड्यूल्ड ट्राइब का, तो सबसे ज़्यादा आप लोगों को लक्षद्वीप वाले रीजन में देखने को मिलेगी। लोकेशन कहां पर अगर आप लोग लक्षद्वीप की देखना चाहते हैं तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगी अरेबियन सी के अंदर में। एग्जैक्ट लक्षद्वीप की लोकेशन है आप लोगों के सामने। तो हमारे देश में सबसे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन जो ट्राइबल कम्युनिटी की है वो आप लोगों को लक्षद्वीप के अंदर नजर आएगी। दूसरे नंबर पर आप लोगों को मिजोरम, फिर नागालैंड, फिर मेघालय और फिर अरुणाचल प्रदेश। यानी कि मोटे मोटे तौर पर आप लोग देखो तो लक्षद्वीप को अगर आप लोग छोड़ दो यहाँ पर, तो बाकी के नॉर्थ ईस्ट के आप लोगों को राज्य देखने को मिलेंगे जहां पर पॉपुलेशन डेंसिटी जो है वो सबसे ज़्यादा नजर आती है। फिर दादर है नगर हवेली, फिर है मणिपुर, सिक्किम, त्रिपुरा, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान। तो ये आप लोगों को काफ़ी लो लेवल पर देखने को मिलेंगे। यानी कि यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन कितनी हाई है पॉपुलेशन जो ट्राइबल कम्युनिटी की, तो उससे एक अंदाजा लगा सकते हैं कि ज़्यादातर ट्राइबल कम्युनिटी जो है इन एरिया में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है। और ये ऐसी ट्राइबल कम्युनिटी है जो अपनी कल्चर, अपनी लाइफ को एंजॉय करते हैं। इसीलिए जो मैंने आप लोगों को एक पर्टिकुलर ट्रिक बताई थी कि ए टी एम, ठीक है, ये सिक्स शेड्यूल के अंदर आप लोगों को देखने को मिलती है संविधान के अंदर में। इसमें मणिपुर नहीं है, नॉर्थ ईस्ट वाले एरिया की जब हम लोग बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को अरुणाचल प्रदेश, इसी के साथ में त्रिपुरा, मिजोरम और एक क्या रह गया, मेघालय। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो यहाँ पर काफी ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन आप लोगों को ट्राइबल कम्युनिटी की देखने को मिल जाती है। आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, पर लेकिन एंजॉयमेंट के साथ में कोई ना कोई चैलेंज देखने को जरूर मिलते होंगे। जैसे कि यार जॉब नहीं लग रही है, ठीक है, लड़कियों के साथ में बातें करें तो लड़कियां बोलती हैं कि घर से प्रेशर आ रहा है शादी करने का। तो इसी के साथ में पढ़ाई करने में मन नहीं लग रहा है, इरिटेशन हो रही है, पता नहीं ऐसा लग रहा है कि कहाँ ज़िंदगी रुक सी गई है। तो हर एक इंसान की ज़िंदगी में चैलेंज है, पर लेकिन उनका सोल्यूशन आप लोगों को खोजना पड़ेगा, तभी ज़िंदगी आगे बढ़ पाएगी। आप लोगों को समझना पड़ेगा कि एग्जैक्टली कहाँ पर आप लोग अपनी एनर्जी लगा सकते हैं प्रेजेंट टाइम पर, और वो आप लोगों से अच्छा कोई नहीं जानता है। बस थोड़ा सा आप लोगों को अपने आप को टाइम देने की जरूरत है। ऐसे ही कई सारे चैलेंज जो हैं वो यहाँ पर हमारी कंट्री में ट्राइबल कम्युनिटी फेस करती है। जैसे कि अगर बात करें तो नेचुरल रिसोर्सेज जो हैं वो इनसे छीने जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है। हमारे जैसे लोग जो हैं पढ़े लिखे समझदार लोग जो अपने आप को बोलते हैं वो यहाँ से रिसोर्सेज निकाल निकाल कर ले जाते हैं। इसी के साथ में एजुकेशन आप लोगों को प्रॉपर देखने को नहीं मिलती है इनकी। लिटरेसी रेट, हाल तो हमारी कंट्री में जो पढ़ने की एक लिटरेसी की डेफिनेशन है वही इतनी ज़्यादा खतरनाक है, किसी को अपना नाम लिखना पढ़ना आ गया तो वो इंसान जो है पढ़ा लिखा माना जाता है। तो ये डेफिनेशन ही सबसे पहले मुझे लगता है चेंज करनी चाहिए, जिससे कि यहाँ पर सिचुएशन थोड़ी चेंज हो सके। हेल्थ और न्यूट्रिशन का लेवल जो है काफ़ी कम देखने को मिलेगा और कई सारे जेंडर इशू भी यहाँ पर निकल कर आते हैं। तो यानी कि एक तरीके से कई सारे इशू आप लोगों को यहाँ पर मेल और फीमेल के भी देखने को मिलेंगे।
खासकर अगर ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में बात करें, आप लोगों ने देखा होगा कई सारी ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में आप लोगों से जिक्र भी किया गया है कि वुमेन को इतने अधिकार नहीं मिलते हैं जो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी कई जगह देखने को मिलती है। पर लेकिन नॉर्थ ईस्ट में ऐसी भी ट्राइबल कम्युनिटी है, मैंने आप लोगों को बताया था, बताइए शायद आप लोगों को याद होगा, <laughs> आर्टिकल थोड़े दिन पहले डिस्कस किया था। एक ट्राइबल कम्युनिटी ऐसी है जहां पर लड़के को शादी कर कर लड़की जो है वो अपने घर पर लेकर आती है, यानी कि जिस तरीके से आज की डेट में हमारी सोसाइटी में क्या होता है कि लड़का शादी करेगा और लड़की को अपने घर पे लेकर आएगा, और इस तरीके से समझ सकते हैं। पर लेकिन वहां पर अपोजिट होता है, अगर घर की सबसे बड़ी लड़की के बारे में बात करें तो उसको अधिकार होता है अपनी प्रॉपर्टी को वाहन करने का, यानी कि लड़की के पास में प्रॉपर्टी का अधिकार जाता है। इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। वो मैट्रियारिकल सोसाइटी आप लोगों को देखने को मिलेगी। प्रेजेंट टाइम पर इंडिया के अंदर में वैसे पैट्रियारिकल सोसाइटी है, यानी कि पितृ प्रधान यहाँ पर आप लोगों को देश नजर आएगा, पर ट्राइबल कम्युनिटी में मातृ प्रधान भी एरिया आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो वहां से हम लोगों को सीखने की जरूरत है, ऐसा भी आप लोग बोल सकते हैं। ये वो ट्राइबल कम्युनिटी है जो हंटिंग, गैदरिंग वगैरह, फिशिंग वगैरह वो काम करती हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेशन वगैरह, मानी एक तरीके से अपना वही एक तरीके से घूमे, यहाँ पर खा लिया, वहाँ पर ये काम कर लिया, थोड़ा बहुत अपना पशु वगैरह बांध लिए, वो वाली जिंदगी इनकी जीते हैं आज की डेट में भी। इनकी मेन जो इकोनॉमी है, मेन जो पैसा है वो यहीं से निकल कर आते हैं। पैसा क्या बेसिकली एक तरीके से अपनी जिंदगी को एक वाहन करते हैं, ऐसा आप लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं। ये वाली स्लाइड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर तो आप लोग स्लाइड पे स्टार लगा लेना, <laughs> क्योंकि एक होता है ट्राइबल कम्युनिटी, एक होता है ट्राइबल कम्युनिटी के अंदर भी पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल कम्युनिटी। मतलब क्या है इसका? इसका मतलब यहाँ पर यह है कि यार एक ट्राइबल कम्युनिटी है जो कि काफ़ी दिक्कत में है, उसके पास में रिसोर्सेज की कमी नहीं है, पर उसके अंदर भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी खस्ता हालत हो रखी है, यानी कि उनके पास में तो बिल्कुल भी रिसोर्सेज नहीं है, उनके को भाई ऐसे है कि बस उनको सपोर्ट प्रोवाइड करा दे, वरना पता नहीं जैसे तैसे ज़िंदगी उनकी चलेगी। तो उसके ऊपर फोकस देने के लिए यहाँ पर ये पीवीटीजी आया निकल कर। ये पर्टिकुलरली वनरेबल के बारे में जब बात की गई तो इसका मतलब ये था कि कुछ सपोर्ट प्रोवाइड कराया जाए। काफी वनरेबल है, वनरेबल का मतलब कि जिंदगी भाई साहब ताव पर लगी हुई है, जैसे तैसे चल रही है, तो इसके चलते उनके लिए एक ट्राइबल डेवलपमेंट फंड की बात यहाँ पर की जाती है ताकि उनको एक सपोर्ट प्रोवाइड कराया जा सके उनके एरिया में। ये कॉन्सेप्ट कहाँ से निकल कर आया? ये 1975 में निकल कर आया, जब यहाँ पर बात करते हैं डिक्लेयर किए गए बावन ऐसी ट्राइबल कम्युनिटी हैं जिनको पीवीटीजी की कैटेगरी में रखा गया। ये किसके बेस पर किया गया? तो यहाँ पर देबोर कमीशन था जिसके बेस पर यहाँ पर इसको बनाया गया। इसने यहाँ पर प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप के बारे में बात की थी 1973 में। तो जो इसने यहाँ पर सजेशन दिया गवर्नमेंट को पसंद आ गया, वाह क्या बात कर दी, इन लोगों के ऊपर थोड़ा फोकस किया जाए, तो फिर गवर्नमेंट ने उसको एक्सेप्ट कर लिया। तो यहाँ से ये कमीशन जो है, ये कमीशन का सजेशन ही यहाँ पर आगे चलकर आज की डेट में जो यहाँ पर पिछहत्तर टोटल पीवीटीजी हो गए हैं, जिनको पहले यहाँ पर बावन की कैटेगरी में रखा गया था। टोटल ट्राइबल कम्युनिटी कितनी है? ये है 705। समझिए आप लोग, हमारे देश में 705 ट्राइबल कम्युनिटी आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसमें से 75 ट्राइबल कम्युनिटी ऐसी हैं जो कि पीवीटीजी की कैटेगरी में आती हैं, यानी कि ऐसी ट्राइबल कम्युनिटी जो कि आज के डेट में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करती हैं। और उसमें से अगर आप लोग बात कर लें कौन सा राज्य है जहां पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, तो याद रखिएगा उड़ीसा एक ऐसा राज्य है जहां सबसे ज़्यादा पीवीटीजी देखने को मिलती है।
पिछहत्तर में से तेरह अकेले उड़ीसा के अंदर से निकल कर आती है। और हमारी कंट्री की जो प्रेजेंट टाइम पर जो प्रेसिडेंट अभी यहाँ पर हमारे देश में है मुर्मू जी, वो भी एक ट्राइबल कम्युनिटी से ही निकल कर आती हैं। उस ट्राइबल कम्युनिटी का नाम क्या है ये आप लोगों को बताना है। देखता हूँ कौन से आंसर देता है, ठीक है। ये मैंने अलग से एक स्पेशल वीडियो बनाकर आप लोगों को पढ़ाया भी था। तो वो ट्राइबल कम्युनिटी से आती है और ट्राइबल कम्युनिटी के कोई भी इशू जब होते हैं तो उनको काफ़ी डिटेल में डिस्कस करती है। उड़ीसा गवर्नमेंट के बारे में बात करें तो आइडेंटिफाई करें हैं उनके द्वारा लगभग आठ सौ अट्ठासी विलेज एक इसी के साथ में जो पीवीटीज एरिया है ताकि उनको सपोर्ट प्रोवाइड कराई जा सके। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन बन जाता है कई बार कि हमारे देश में हर एक राज्य के अंदर ट्राइबल कम्युनिटी है, ऐसा देखकर आप लोगों को बोल देंगे, आप लोग बोलेंगे यार सर ने पढ़ाया तो था कि हाँ है तो, पर लेकिन क्या सारे राज्यों के बारे में पढ़ाया था? ऐसा नहीं था, ठीक है। इसलिए कहता हूँ ध्यान से सुना करो, फिर ये मत बोलना क्वेश्चन कहाँ से बन गया, भाई साहब यहाँ से बन जाएगा और फिर आप लोग बोलोगे पढ़ाया नहीं था। पढ़ाया तो था पर आप लोगों ने ढंग से सुना नहीं था, ठीक है। तो अट्ठारह स्टेट और यूनियन टेरिटरी ऐसे हैं जहां पर ट्राइबल कम्युनिटी पाई जाती है दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के हिसाब से। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों का यहाँ पर बन जाता है। तो इस तरीके से चीज़ें आप लोगों को समझ के चलनी है, ठीक है। तो कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को इससे रिलेटेड नहीं होना चाहिए। कुछ क्वेश्चन होंगे जिनके आंसर आप लोगों को देने हैं, देखता हूँ कौन कौन यहाँ पर सही आंसर देता है। इससे आप लोगों का पता चलेगा कितने अच्छे से आप लोगों ने चीज़ों को सुना है और समझा है। सबसे पहले अगर बात करते हैं सिक्स शेड्यूल के अंदर में बोला जा रहा है कि कौन कौन से राज्य जो हैं वो कवर होते हैं, ये आप लोगों को बताना है। ए में बोला गया आसाम, बी टू में बोला गया नागालैंड, थ्री में बोला गया मेघालय, चार में बोला गया क्या, ये बोला गया त्रिपुरा। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है अगर आप लोगों से पूछूं, याद आ रहा है कुछ कुछ मैंने आप लोगों को बोला था एटीएम, एटीएम के अंदर मनी नहीं है, ठीक है। तो एटीएम के अंदर एन तो कहीं भी नहीं है, तो नागालैंड होगा यहाँ पर, तो नागालैंड यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया, आंसर यहाँ पर सी हो गया। फिर से एक बात बोल दूं आप लोगों को, वीडियो को पॉज कर कर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो तो मजा आएगा आप लोगों का। क्वेश्चन का जैसे आंसर दोगे आप लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस आएगा, और उसी का पर्पज है बेसिकली मेरा, ताकि आप लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस आए। यही यही चाहता हूं मैं, और इसी बेस पर आप लोगों को यहाँ पर ये चीज़ें अटेम्प्ट करवा रहा हूँ, ठीक है। तो ये काम आप लोग जरूर करिए, इससे आप लोग चीज़ों को अच्छे से इंजॉय भी कर पाओगे, ओके। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बोला जा रहा है कि अरेंज करना है स्टेट को आप लोगों को डिसेंडिंग ऑर्डर में या फिर एक तरीके से घटते हुए क्रम में, जहां पर ट्राइबल पॉपुलेशन पाई जाती है सबसे ज्यादा है महाराष्ट्र, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और गुजरात। तो इसको वीडियो को पॉज कर कर दो आंसर, देखता हूं कौन से आंसर दे रहा है, जो सही आंसर देगा उसको एक चॉकलेट मिलेगी, ठीक है। <laughs> उसमें से एक चीज भी आप लोगों को याद है जो मैंने पढ़ाया था, पहले नंबर पर मैंने क्या बताया था, पहले नंबर पर बताया था मध्य प्रदेश, याद आ रहा है। दूसरे नंबर पर मैंने क्या बताया था, महाराष्ट्र। <laughs> अगर ये दो भी आप लोगों को याद है तो भी आप लोग क्वेश्चन का आंसर देकर चले जाएंगे। एटलीस्ट टॉप फाइव यार आप लोग याद रखिए ताकि कंफ्यूजन आप लोगों को देखने को नहीं मिले। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आप लोगों को अटेम्प्ट करने के बाद में मजा आएगा कि हाँ ऐसे भी क्वेश्चन एग्जाम में बन जाते हैं। और यहाँ पर चार स्टेटमेंट है आप लोगों के सामने, आप लोगों को ढूंढना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। बोला गया यहाँ पर देबौर कमीशन जो है उसके द्वारा रिकमेंड किया गया प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप बनाने के लिए, जिसको पीटीजी बोला गया नाइनटीन सेवेंटी थ्री में। इसी के साथ में सेवेंटी फाइव जो पीवीटीजी हैं आउट ऑफ सेवन जीरो फाइव शेड्यूल जो ट्राइब है ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी।
नेक्स्ट बोला गया उड़ीसा के अंदर हाईएस्ट पीवीटीजी है। पीवीटी जो है वो हर एक राज्य में आप लोगों को फैली हुई नजर आएंगी। तो सही आंसर क्या है अगर मैं आप लोगों से पूछूं, अगर आप लोगों को कुछ नहीं पता है पूरे इसमें सारा कुछ नहीं पता है और आप लोगों को मेरी एक स्टेटमेंट याद रह गई है कि हाँ सर ने ये बोला था कि हर एक राज्य में तो यार ट्राइबल कम्युनिटी नहीं है, अगर ये छोटी सी बात भी आप लोगों को याद रह गई ना तो यहाँ से आप लोग आराम से क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं कि हाँ फोर्थ स्टेटमेंट गलत है, और फोर्थ अगर गलत हो जाती है तो यहाँ तो ऐसे आप लोगों से कई बार UPSC में क्वेश्चन बनते हैं। तो इस तरीके से प्रिपरेशन करो ताकि एक भी पॉइंट जो है वो आप लोगों का छूटे ना, जो भी करके जाओ पढ़ के ढंग से शानदार तरीके से। ट्राइबल कम्युनिटी की एक बॉडी आप लोगों को देखने को मिलेगी, इसमें भी कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं national commission for scheduled tribe के बारे में, ठीक है। ये national commission for scheduled tribe जो है बोला गया एक संवैधानिक बॉडी है, इसी के साथ में बोला गया आर्टिकल 338 ए के अंदर आती है। नेक्स्ट यहाँ पर बोला गया कि इसके member are not eligible for appointment more than one term, ये यहाँ पर बोला गया। तो ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अगर बात करें, चलिए अटेम्प्ट करिए, फिर अभी आंसर बताऊंगा तो आप लोग समझ जाएंगे। ये भी पूरा एक अलग से टॉपिक हो जाता है national commission for scheduled tribe के बारे में, अलग से एक बॉडी हो गई, आप लोगों का क्वेश्चन बन जाता है। तो ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबो। तो सही आंसर क्या है? सही आंसर है यहाँ पर ए, बोला गया है कि member are not eligible appointment for more than one term. तो ऐसा नहीं है यहाँ पर, ये मोर देन टू टर्म है ना कि वन टर्म, तो ये एक स्टेटमेंट है यहाँ पर। बाकी यहाँ पर पहले national commission for scheduled tribe और शेड्यूल कास्ट जो था वो एक जगह हुआ करता था। फिर 19 फरवरी 2004 में यहाँ पर जो 338 आर्टिकल है उसके अंदर एक और नया आर्टिकल ऐड कर दिया जिसको 338 ए बोला। मैंने आप लोगों को हमेशा बोला है किसी भी आर्टिकल के सामने A B C D capital में लिखा हो तो इसका मतलब यह है कि संविधान में संशोधन करके उसको ऐड किया गया है, ओरिजिनली वो संविधान के अंदर नहीं हुआ करता था। एटी नाइन्थ जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया था वो 2003 में किया गया, तो इसलिए यहाँ पर ये एक संवैधानिक बॉडी भी हो गया, आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। किस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है तो ministry of social justice and empowerment के अंडर में आते हैं। इसके मिनिस्टर कौन है ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। अगर बात करें यहाँ पर तो ये कैसे जो ट्राइबल कम्युनिटी को आगे लेकर चलना है उसके बारे में बात करते हैं। एटलीस्ट एक मेंबर महिला होगी, चेयरपर्सन, वाइस चेयरपर्सन और दूसरे मेंबर होंगे जो कि तीन साल के लिए चुने जाते हैं और दो टर्म के लिए मैक्सिमम इनको चुना जा सकता है। तो ऐसे आंसर यहाँ पर आप लोगों के सामने ए हो गया। एक और क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहाँ पर है, इतने सारे क्वेश्चन हो गए, आप लोगों को मजा आ गया होगा। ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए काफी इंटरेस्टिंग बोला जा रहा है कि परसेंटेज वाइज अगर आप लोगों को बताना है ट्राइबल कम्युनिटी कहां पर ज्यादा पाई जाती है। मैंने अभी आप लोगों को बताया था एक पर्टिकुलर मैप में लोकेशन दिखा के, नागालैंड, लक्षद्वीप, मिजोरम, मेघालय। तो अगर आप लोगों को ये पता है ओनली जो लोकेशन मैंने दिखाई है लक्षद्वीप वाली, तो आंसर आप लोगों के सामने हो गया यहाँ पर बी। तो यार मैं हमेशा ऐसे ही बोलता हूँ आप लोगों की टॉपिक को बिल्कुल ऐसे तैयार आप लोगों को करना है ताकि जब भी आप लोग एग्जाम में बैठो तो आप लोगों को दिक्कतें न देखने को मिले किसी भी तरीके से। चलिए एक और क्वेश्चन इसी बात पर, <laughs> ठीक है, बात की जा रही है कि आप लोगों को स्टेटमेंट दे रखी है कि शेड्यूल्ड ट्राइब पॉपुलेशन के बारे में अकॉर्डिंग टू द 2011 का जो सेंसस था, तो यहाँ पर ट्राइबल पॉपुलेशन जो है वो बोला गया है 8.61% थी टोटल पॉपुलेशन का।
ग्रोथ आप लोगों को देखने को मिली है लेस देन टोटल पॉपुलेशन। और तीसरा बोला गया यहाँ पर कि जो सेक्स रेशियो है ओवरऑल जो पॉपुलेशन का वो लेस है, लेस देन द जो ट्राइबल कम्युनिटी के अंदर ये लेस आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये बोला गया है। तो क्या स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया वन एंड टू, बी बोला गया टू एंड थ्री, सी बोला गया वन एंड थ्री, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबव। तो जो आंसर है वो क्या सही है अगर पूछा जाए तो आंसर है सी से यहाँ पर, यानी कि फर्स्ट और सेकंड सही है, बाकी सारी स्टेटमेंट आप लोगों को यहाँ पर पता है। मैंने सारे ग्रोथ रेट के बारे में डिटेल में आप लोगों को यहाँ पर बता दिए। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से बनते हैं एग्जाम में। तो मैच करने का भी क्वेश्चन अगर बात करें यहाँ पर कौन कौन से आर्टिकल में क्या क्या मैच कर रहे हैं, तो ये तो मैंने आप लोगों को डिटेल में बता ही दिया यहाँ पर, इसको तो लेकर आप लोग को कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए। जैसे आप लोग देखते हैं तो इसको मैच कर कर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, और पीडीएफ जब आप लोग डाउनलोड करेंगे तो उसके अंदर आप लोगों को इसका आंसर भी मिल जाएगा आसानी से, ठीक है। तो आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर देखते हैं फिफ्थ शेड्यूल और सिक्स शेड्यूल के बारे में, ये 2015 में क्वेश्चन पूछ लिया गया। तो किसका प्रोटेक्ट करता है इंटरेस्ट ये बोला गया है, तो प्रोटेक्ट करता है इंटरेस्ट शेड्यूल ट्राइब के बारे में, ठीक है। स्टेट की बाउंड्री, पंचायत और वो सब चीजें, तो कुछ नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने। एग्जाम में बड़ा ही पिद्दी सा क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिया गया, तो आप लोग बोलोगे इससे ज्यादा तो हम लोगों ने पढ़ लिया, हम पढ़ा देंगे तुमको, ठीक है, तो वो वाली बातें हैं, तो आप लोग समझ सकते हैं। तो टॉपिक जो है इसके अंदर मैंने दो टॉपिक आप लोगों के कवर करा दिए। एक तो मुद्दा क्या था, करंट का टॉपिक हो गया, दूसरा ट्राइबल वाला इशू आप लोगों का पूरा कवर करा दिया, वो भी क्वेश्चन के साथ में। तो इस तरीके से टॉपिक को तैयार करना है। और कई सारी स्लाइड आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा भी डाल देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर ई आर्टिकल की डाल दी है मैंने। तो जब पीडीएफ डाउनलोड करते हो तो आप लोगों को यहाँ पर जैसे कि कमीशन के बारे में डाल दिया, जो भी क्वेश्चन मैंने अटेम्प्ट कराया, तो और भी कई सारी चीज़ें आप लोगों को इसमें मिल जाती है पीपीटी में। तो पीपीटी बनाने का बेसिक पर्पज यही रहता है ताकि आप लोगों को जब भी एग्जामिनेशन हॉल में बैठो तो रिविजन करने में आप लोगों को आसानी रहे। इसको जाकर टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, सारी चीज़ें वहाँ पर इकट्ठी मिल जाती हैं एक जगह आप लोगों को। ये है पर्टिकुलर टेलीग्राम ग्रुप जहां पर आप लोगों को सारी चीजें मिल जाती हैं। तो यहाँ पर लगभग एक लाख तिरसठ हजार के करीब मेंबर जुड़े हैं, तो इसका फायदा आप लोग भी उठा सकते हैं। पीडीएफ मिल जाती है यहाँ पर आराम से, जो कि आप लोग सेव कर सकते हैं आगे के लिए। और दूसरा बच्चा अगर कोई पूछता है तो उसको भी बता दिया करो यार, सारी चीजें अपने पास ही रखनी होती है। फीडबैक जरूर देना, कैसा लगा ये डिस्कशन, कैसा लगा ये आर्टिकल, लाइक या डिसलाइक कर कर बता सकते हैं। दो आर्टिकल विद क्वेश्चन पूरा डिटेल में कवर कर दिए, तो टॉपिक कवर हो गए बाकायदा आप लोगों के पॉलिटी के, ऐसे आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। कोई भी डाउट हो बताना जरूर। जैसे ये हमारा पूरा पृथ्वी हो गई, ये है हमारा गोला, ठीक है। तो ये जो गोला है इसका नीचे वाला जो पोर्शन हो गया यहाँ पर, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा अंटार्कटिका, ठीक है। ऊपर वाला पोर्शन जो होगा वो बेसिकली आर्टिक वाला रीजन होगा। तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। इस तरीके से कई बार आप लोगों को बेसिकली एग्जैक्ट लोकेशन के बारे में पता होना चाहिए। अभी थोड़ा सा डिटेल में दिखाऊंगा, कई सारी बात देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर ये कवर किया गया IndianExpress के अंदर में काफी डिटेल में, तो समझेंगे यहाँ पर। यूपीएससी प्रीलिम्स या फिर जीएस पेपर थ्री इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ से भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब क्या क्या चीजें हैं एक एक कर कर हम लोग डिस्कस करेंगे और बहुत सारी एक्स्ट्रा चीजें भी आप लोगों को यहाँ पर जानने को मिलने वाली है।
सबसे पहले तो ये देखिए, लगभग 40 साल जो हो चुके हैं इंडिया के द्वारा यहाँ पर साइन की गई थी अंटार्कटिका ट्रीटी पर, लेकिन अब जाकर हम लोग यहाँ पर एक ड्राफ्ट तैयार कर रहे हैं। ड्राफ्ट मतलब एक खाका तैयार कर रहे हैं जिसमें एक बिल लेकर आ रहे हैं। बिल और एक्ट में डिफरेंस ये होता है कि बिल जो होता है वो प्रस्तुत किया जाता है पार्लियामेंट में, और एक्ट जब होता है जब वो पास हो जाता है दोनों हाउस में पार्लियामेंट में और प्रेसिडेंट साइन कर देते हैं, तो उसको आप लोग एक्ट बोलते हैं। तो हमारी कंट्री के द्वारा अभी यहाँ पर बिल बेसिकली लाया गया, तो उसी के चलते हम लोग चाहते हैं कि प्रॉपर रेगुलेट किया जा सके अंटार्कटिका वाला रीजन। अब आप लोग बोलेंगे अंटार्कटिका वाला रीजन इंडिया में बिल पास हो रहा है पार्लियामेंट में, उस उसके ऊपर इंपैक्ट पड़ रहा है, तो ये कैसे? तो उसके बारे में भी मैं समझाऊंगा आप लोगों को। ऐसा नहीं कि हवा में बात चल रही है, इसको थोड़ा सा कंपेयर करके आप लोग देखते हैं वीटो पावर के साथ में। जैसे कि यहाँ पर ये वही बात होगी कि यूएन के अंदर में तो मतलब आज के में पांच ऐसे मेंबर है जिनके पास में वीटो पावर है, ठीक है। अब यहाँ पर रशिया के लोग बोलने लगे कि यूएन के अंदर में हम लोग कुछ कुछ नहीं होने देंगे, अगर हम लोग किसी चीज को रोक देंगे वो होगी नहीं। तो रशिया के लोग बोले हैं ऐसा है, इतनी पावर है हमारे पास में कि ऐसा कुछ कर देंगे, जी हाँ ऐसा कुछ कर देंगे। तो वही वाली फीलिंग आप लोगों को यहाँ पर आएगी जब हम लोग इंडिया के बारे में बात करेंगे, ठीक है। वो कैसे होगी वो मैं आप लोगों को समझाऊंगा अभी आर्टिकल में। अंटार्कटिका ट्रीटी जो है ये 1959 में साइन की गई थी और 12 यार दोस्त थे वो, वो, वो पहुंचे अंटार्कटिका वाले रीजन में पार्टी वार्टी करने, तो बोले कि यार बड़ा अच्छा रीजन है यहाँ पर, पर लेकिन जैसे बहुत सारी चीजें बर्बाद कर चुके हैं तो यार यहाँ पर कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ेगा ताकि चीजें बर्बाद ना हो जाए। तो इनके द्वारा बोला गया यार कुछ तो करना पड़ेगा। तो जो आसपास वाले रीजन था अंटार्कटिका के आसपास वाले रीजन वाले, Argentina, Australia, Belgium, Chile, France, Japan, New Zealand, ये सारे, हालांकि ये जो है बेसिकली बहुत दूर हो गया जापान, और यहाँ पर ये सारे हैं, इन्होंने मिल बैठकर जो ताकतवर देश थे उस टाइम पर लगभग, उनके द्वारा बोला गया कि यार मिलकर काम करते हैं और ऐसा कुछ एक ऐसा कुछ डिसीजन लेते हैं जिससे कि यहाँ पर ये जो रीजन है ना ये ऐसा कैसे ही बना रहे, यहाँ पर गंदगी ना फैले। जैसे हम लोग सारे समुद्र बर्बाद कर चुके हैं, पोल्यूट कर चुके हैं, सारी एनर्जी और फलानी क्या क्या कर चुके हैं हम लोग, जितनी बदतमीजियां हो सकती है उतनी फैला चुके हैं। तो ये वाला रीजन जो है ऐसा नहीं है कोई यहाँ पर रहता भी है, यहाँ पर ऐसा नहीं है पता चला कल को लाकर सब अपने अपने झंडे गाड़ दें और बोले कि मेरा एरिया हो गया और हम तो कुछ भी करेंगे यहाँ पर, तो वो वाला नहीं होना चाहिए। तो इसके चलते यहाँ पर ये ट्रीटी जो थी साइन की गई और फिर इसको 1961 में फोर्स लाया गया। ये जो पूरा साउथ है, जैसे कि ये पृथ्वी हो गई, ठीक है, पृथ्वी का जो साउथ वाला पोल हो गया यहाँ पर, तो इसमें जो 60 जो यहाँ पर जो 60 डिग्री का जो लेटीट्यूड आप लोगों को देखने को मिलेगा उस वाले रीजन की बात की जा रही है। तो उस वाले रीजन में इनका ये मुद्दा है कि ये ट्रीटी इंप्लीमेंट की जाएगी। तो इसमें इंप्लीमेंटेशन में क्या क्या फायदा होगा। पॉइंट नंबर 1, कोई भी यहाँ पर अपनी मिलिट्री लेकर नहीं आएगा, ठीक है, ऐसा नहीं कि यहाँ पर सब लेकर अपने हवाई जहाज घूम रहे, अपने जहाज लेकर चढ़ गए यहाँ पर, तो ये डीमिलिटराइज जोन रहेगा, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर पीसफुल रिसर्च की जा सकती है, यानी कि आप लोग यहाँ पर आकर अपनी लेबोरेटरी बना सकते हैं और वहां पर अपनी रिसर्च कर सकते हैं बैठ के एक कोपचे में, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप लोग यहाँ पर आकर बदतमीजियां काटोगे, तो वो नहीं होना चाहिए। इसी के साथ में टेरिटरी, सोवरेनिटी और वो सारी चीजों को साइड में रखोगे, इंटरनेशनली जो चीजें होंगी उसके बेस पर हम लोग कोऑपरेशन करेंगे, ठीक है।
ये कुछ, ये ऐसी कुछ नहीं कि बस यही बात थी यहाँ पर, बहुत सारी बात थी। मिलिट्री जोन यहाँ पर बेसिकली नहीं बनाएंगे, ठीक है। फ्रीडम रहेगा यहाँ पर साइंटिफिक एक तरीके से इन्वेस्टिगेशन का, अपने अपने लेवल पर आकर आप लोग साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं, फ्री एक्सचेंज कर सकते हैं साइंटिफिक प्लान्स एक दूसरे के साथ में। एक ने स्टडी कर ली, जैसे हम लोग चांद पर गए थे, चांद पर हम लोग गए, हमने हम लोगों ने बोला पानी है, कई साल पाकिस्तान ने तो ये बोला पानी नहीं था, ये खुद की बोतल लेकर गए थे और पानी गिरा कर आ गए चांद पर, बोल रहे हैं पानी खोज लिया, ठीक है। <laughs> तो मतलब कहने का यह पाकिस्तान तो हमारे हमेशा फौज में रहता है। तो यहाँ पर बोला गया कि फ्री एक्सचेंज साइंटिफिक प्लान करेंगे अगर जो भी यहाँ पर कुछ अच्छा करता है, ठीक है। इसी के साथ में कोई भी यहाँ पर टेरिटरी का ऐसा नहीं कि कोई क्लेम करेगा, ठीक है। तो एनी टेरिटरी अगर क्लेम भी है तो उसको होल्ड पर डाल दो कि हाँ ये हमारा एरिया, ऐसा नहीं होगा। न्यूक्लियर फ्री जोन यहाँ पर रहने वाला है, मतलब ऐसा नहीं कि यहाँ पर आप लोग चलकर परमाणु बम छिपाओगे कि गड्ढे में दाब दो वहां पर फिर निकाल लेंगे, जैसे नहीं कंचे दाब दिया करते थे बचपन में, ऐसा भी कुछ नहीं करना है, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर बोला जा रहा है apply to land but not on seas, तो यहाँ पर लैंड पर अप्लाई होगा, ऐसा नहीं कि जो वहां पर एरिया है जो पानी वाला उस पर भी अप्लाई होगा। ऑल द स्टेशन जो भी यहाँ पर खोले जाएंगे, ठीक है, द ऑल द स्टेशन, जैसे मैंने बताया ना 40 के करीब स्टेशन यहाँ पर खोले जा रहे हैं, ठीक है। तो inspection by the other nation, दूसरा नेशन आकर झांक सकता है कि यहाँ पर कुछ बदतमीजी तो नहीं काट रहा है, कि पता चला यहाँ पर बोल रहा है कि ये मेरा स्टेशन है, बस यहाँ पर मेरा साम्राज्य है, यहाँ पर कोई कुछ नहीं करेगा। तो दूसरे वाला भी आकर देख सकता है कि पड़ोस में कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही है। तो यहाँ पर एक तरीके से ये हो गया कि ओपन में काम होगा एक दूसरे के, ताकि यहाँ पर ऐसा नहीं कि यहाँ पर कुछ बदतमीजी काटी जा रही है। नेशनल, देखिए ये इंटरेस्टिंग यहाँ पर नेशनल लॉ जो होगा वो अप्लाई होगा to to the citizen, not to the area, ठीक है। सिटीजन पर अप्लाई होगा यहाँ पर, एरिया पर अप्लाई नहीं होगा। यानी कि किसी भी कंट्री के जो सिटीजन रहेंगे वहां पर उसके ऊपर यहाँ पर अप्लाई होगा, ना कि उस पर्टिकुलर एरिया पर, ठीक है। क्योंकि सिटीजन आ रहे हैं वहां पर, वो हरकतें कर रहे हैं तो उसको देखो रोका जाएगा ना, क्योंकि एरिया तो किसी का भी नहीं है, ठीक है। ट्रीटी जो है वो मॉडिफाइड की जा सकती है एनी टाइम, अगर रिक्वायरमेंट होती है तो एग्रीमेंट कर कर यहाँ पर उसको देखा जा सकता है। All the treaty nation to ensure the one and एक तरीके से no one carry out the act against the treaty. यानी कि अब मैं यहां से बात करूंगा, ये जो लास्ट वाला पॉइंट है ना, अब हर एक कंट्री जो है वो अपने देश के अंदर में कानून बना सकते हैं कि इस ट्रीटी को लेके कैसे चलना है, ठीक है। अगर उनको लगता है कि यार यहाँ पर ये चीजें होनी चाहिए, इस चीजें से होने से हम लोग इसको बचा सकते हैं इस एरिया को, तो कोई भी जो देश है वो अपने यहाँ पर कानून बना सकता है और उस कानून को फिर यहाँ पर लाकर इंप्लीमेंट कर सकते हैं। और इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर यह कि जो वो कानून लाकर यहाँ पर इंप्लीमेंट करेंगे वो यहाँ पर मान्य होगा। तो इसी के बारे में अभी मैं बातें करूंगा, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर करेंटली टोटल मिलाकर चौवन ऐसे चौवन ऐसे वैसे नेशन है जिनके द्वारा साइन की जा सकती सकी है अब तक ये अंटार्कटिका ट्रीटी। चौवन ऐसे देश हैं, इनके 54 ऐसे देश हैं जिन्होंने इस ट्रीटी को साइन कर लिया। उसमें से 29 ऐसे हैं जिनके द्वारा 29 have the right to vote at the Antarctica treaty, basically जो कंसल्टेटिव मीटिंग है और उसमें इंडिया भी है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, यानी कि हमको भी यहाँ पर अच्छी खासी पावर मिली हुई है। इंडिया के द्वारा साइन किया गया था 1983 में इसको, तो यहाँ पर कंसल्टेटिव स्टेटस फिर हम लोग को मिल गया सेम ईयर में, यानी कि बेसिकली हम तो यार वो देश हैं जो कि हम लोग बोलते हैं कि पूरी दुनिया जो है वो हमारा परिवार है, ठीक है। तो उसके पैटर्न पर चलने वाले लोग हैं हम लोग यहाँ पर। Convention on the conservation of Antarctica मरीन जो लिविंग रिसोर्सेज है उसके बारे में बात करें तो C C A M L R आप लोगों को देखने को मिलेगा, शॉर्ट फॉर्म में इसको बोलते हैं। और यहाँ से भी क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में आप लोग ये बन चुके हैं। तो ये सेटअप किया गया था 1980 में, ठीक है, ताकि प्रोटेक्ट किया जा सके और प्रिजर्व किया जा सके वहां का इन्वायरमेंट, जो भी वहां का इन्वायरमेंट है उसको हम लोग प्रोटेक्ट कर सके, इसी के साथ में प्रिजर्व कर सके और कंजर्व कर सके यहाँ पर जो कि मैरीन लाइफ है वहां पर <clears throat> उसको भी यहाँ पर प्रोटेक्ट किया जा सके, इसके बारे में बात करते हैं। तो ये हो गया बेसिकली किसको बोलते हैं, convention on basically basically convention on conservation of Antarctica marine जो लाइफ जो रिसोर्सेज है उनके बारे में बात की जा रही है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट मुद्दा जो है यहाँ पर ये बात की जा रही है basically protocol on environmental protection to the Antarctica treaty. तो इसके बारे में अगर आप लोग बात करते हैं तो ये बात की जाती है बेसिकली साइन करना, साइन किया गया था 1991 में और फोर्स में आया 1998 में। ये बेसिकली नेचुरल जो भी यहाँ पर रिजर्व है उसको वहां पर एक तरीके से पीसफुल और साइंटिफिक तरीके से चीजों को लेकर चलना है, ऐसा नहीं कि वहां पर हफरा तफरी होनी चाहिए। और आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि भंडारा कहीं पर लगा हुआ है, ऐसा लगता है कि बस एक ही इंसान घुसकर सब कुछ खा जाए। अभी आप लोगों को चीजें देखने को मिलती है, तो वहां पर आराम से काम करना है, मिलकर काम करना है और सबको लेकर साथ में चलना है। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब का नारा इंप्लीमेंट करना है कि सबका साथ और सबका विकास, तभी चलेगा सबका प्रयास और तभी होगा वहां पर सबका विकास, ठीक है। तो ये वाला फंडा है। तो यहाँ पर अगर बात की जा रही है कि यहाँ पर it is mandatory and binding binding होगा ऑल द मेंबर, यानी कि सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह कि एक तो मैंडेटरी है जो लिख दिया और वो बाइंडिंग भी है, अपनी मर्जी नहीं चलेगी, अपनी मर्जी चलाओगे तो बदतमीजी काटोगे और अगर कोई फॉलो नहीं कर रहा है तो फिर उसको देखा जाएगा, ठीक है। 27 कंट्री ऐसी हैं जो ऑलरेडी डोमेस्टिक लेजिस्लेशन बना चुकी हैं। अभी यहाँ पर इंडिया जो था उसने भी सेम पैटर्न फॉलो किया, हमने भी अपना कानून बना दिया, ठीक है। तो यहाँ पर अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, बेलारूस, बेल्जियम, तो ये सारे नाम लिख दिए गए हैं, रटने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर 27 कंट्री जो है ऑलरेडी अपना डोमेस्टिक लॉ बना चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर बात की जा रही है many other such as India are in the row, यानी कि अभी 27 यहाँ पर बना चुकी हैं, अब इंडिया भी बना लिया तो यहाँ पर एक और ऐड हो गया तो 28 यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। तो यानी कि अब हम जो कानून बना रहे हैं, एक तो वो कानून ट्रीटी के हिसाब से होना चाहिए, यानी कि ऐसा नहीं ट्रीटी कुछ बोल रही है और हम लोग कानून कुछ और बना रहे हैं। जब ट्रीटी के हिसाब से कानून बनाएंगे तो फिर वो कानून जो है वो सबके ऊपर इंप्लीमेंट होगा, ना कि इंडिया इंडिया सिटीजन पे इंप्लीमेंट होगा जो भी वहां पर जाकर कुछ हरकतें करेगा। तो ये ड्राफ्ट जो है ये फर्स्ट डोमेस्टिक लेजिस्लेशन है जो हमारे देश में बेसिकली बनाया जा रहा है अंटार्कटिका के लिए। तो ये जो बिल है यहाँ पर ये कई सारे ऐसे पीनल प्रोविजन भी लेकर आएगा अगर कोई कानून को ब्रेक करता है, ठीक है। तो उसके चलते यहाँ पर देखने को मिलेगा और कॉम्प्रिहेंसिव है यहाँ पर जो कि हम लोग ये काम कर रहे हैं। इंडियन सिटीजन के ऊपर तो इंप्लीमेंट होगा ही होगा, कोई बाहर का भी अगर सिटीजन है, मैंने बोला ना अभी लैंड के ऊपर इंप्लीमेंट नहीं होता ये कानून, ये बेसिकली सिटीजन के ऊपर इंप्लीमेंट होता है ये कानून। तो ये इंपॉर्टेंट मुद्दा है बेसिकली, यानी कि ये कानून जो है वो इंडिविजुअल पर्सन के ऊपर जो है वो इंप्लीमेंट होगा, ना कि जमीन के ऊपर। और ये बिल जो है जैसे ये फोर्स में आ जाता है तो इंडियन फॉरेनर कोई भी कॉर्पोरेशन है, कोई कंपनी है, कोई ज्वाइंट वेंचर है वहां पर, तो यहाँ पर जो काम कर रहे हैं कोई एयरक्राफ्ट वगैरह, ये सारी चीजें अगर बात करें, एनी वेसल हो गया, एयरक्राफ्ट हो गया, तो दैट इज आइदर इंडियन और जो बेसिकली इंडियन एक्सपीडिशन है, तो यहाँ पर ये सारी चीजें जो है यहाँ पर इसके ऊपर ये इंप्लीमेंट होता हुआ नजर आएगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यानी कि इंडिया जैसे 28 मेंबर में हो गया, तो उन्होंने भी अगर कोई कानून बना रखा है तो हमारे ऊपर इंप्लीमेंट होगा, यानी कि सबको मिलकर यहाँ पर इसको प्रोटेक्ट करना है। ऐसा लगे कि हाँ सबका अधिकार है इसके ऊपर, ऐसा नहीं कि किसी एक का अधिकार है। तो ये वाला फंडा आप लोगों को देखने को मिलेगा। अभी अगर बात करें कई सारे प्रोविजन जो अंडर द बिल है, स्ट्रिक्ट गाइडलाइन दी गई यहाँ पर कैसे बेसिकली एक तरीके से परमिट करना है, ठीक है। कोई भी यहाँ पर अपॉइंटमेंट की जा रही है एक तरीके से नहीं कि इशू की जाएगी गवर्नमेंट अपॉइंटमेंट कमेटी, ताकि एक तरीके से चीजों को ढंग से देखा जा सके, ठीक है। तो बात की जा रही है कि विदाउट विच एनी एक्सपेडिशन और individual will not be allowed to enter the Antarctica. तो यहाँ पर प्रॉपर एक फॉलो करना पड़ेगा रूल, उसके बेस पर काम चलेगा। इसी के साथ में कमेटी को बेसिकली अगर बात करें तो provision to establish the committee on Antarctica governance और इसी के साथ में इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन। तो उसके प्रोविजन के बारे में बात करें, कैसे इसको मॉनिटर कर रहे हैं, कैसे रूल बना रहे हैं, वो सारी चीजें, ठीक है। एमिशन क्या होना चाहिए, ये सारी प्रोटेक्शन कैसे चलना है, वो सारी चीजें। थोड़ा सा नीचे घुस गया है, एक मिनट रुकिए थोड़ा सा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह कि प्रॉपर एक पैटर्न में काम किया जाएगा ताकि इंटरनेशनल लेवल के कानून के हिसाब से चले और सारी जो चीजें उसको पैटर्न में फॉलो करके चला जाए। नेक्स्ट यहाँ पर बोला गया कोई भी ड्रिल वगैरह करने लगे, उल्टी सीधी हरकतें वहां पर करने लगे तो वो नहीं कर रहे हैं। ओनली यहाँ पर एक्सेप्शन जो है वो साइंटिफिक रिसर्च है और उसके लिए परमिट किया जा रहा है। ना तो कोई यहाँ पर आप लोग बेसिकली ऐसा नहीं कि कोई नेटिव प्लांट को डैमेज करोगे, ठीक है। कोई यहाँ पर फ्लाइंग या फिर लैंडिंग हेलीकॉप्टर आप लोग लेकर आओगे, कोई ऑपरेशन वेसल ऐसा लेकर आओगे जो यहाँ पर बर्ड वगैरह पक्षी वगैरह है उनको डिस्टर्ब कर दे, ठीक है। कोई वहां पर सोइल को रिमूव करके कोई आप लोग अल्टरनेटिव कुछ और हरकतें कर रहे हो, बायोलॉजिकल कोई मटेरियल जो नेटिव नहीं है वहां का लोकल, वो लाकर आप लोग वहां पर डाल रहे हो। तो कुछ भी ऐसी एडवर्स इंपैक्ट डालने वाली चीजें जो कि वहां पर एनिमल पर कोई इंपैक्ट डाले, उस एरिया को दिक्कत में डाले, कोई भी ऐसा काम आप लोग, कोई भी ऐसी हरकतें, कोई भी ऐसी बदतमीजी आप लोग नहीं करोगे। तो ये सारी चीजें जो हैं वो इस कानून में लिख दी गई हैं, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी यहां पर बात करें, कल को चलकर बात करते हैं जैसे कि, कि एनिमल बर्ड्स या प्लांट्स वगैरह, ठीक है, तो इस तरीके से कोई इंट्रोडक्शन करने लगे जो वहां का नेटिव नहीं हो, तो वो नहीं होना है, ठीक है। तो ये ऐसा कुछ करना पड़ेगा यहाँ पर। अगर कोई वॉयलेट करता है तो पेनल्टी भी लगेगी और जेल भी उसको भेजी जा सकती है। इस तरीके से यहाँ पर बिल जो है वो प्रोवाइड करेगा इंडियन जो टूर है यहाँ पर ऑपरेट करते हैं अंटार्कटिका के अंदर में, तो वो भी परमिशन कैसे कैसे चलती है। तो 40 के करीब यहाँ पर आज के डेट में परमानेंट मिशन है, इंडिया के दो हैं, मैत्री और भारती। तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, इंडिया के दो मिशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। वैसे टोटल मिलाकर 40 के करीब मिशन आप लोगों को यहाँ पर नजर आते हैं। तो ये पूरा जो बेसिकली सिस्टम है इसके बारे में कंफ्यूजन मत रखना। तो हमारे देश ने बना दिया है, हमारा अधिकार था, बिल्कुल हाँ भाई साहब अधिकार है, ऑलरेडी फॉलो कर रहे हैं दुनिया के बनाए हुए, तो हमारा कानून बनाए अब दुनिया फॉलो करेगी। मैंने कहते आप लोगों ने कौन सी, वो तो अच्छा वो है, वो मूवी नहीं है उसमें जो उसमें कौवा बिरयानी वाली देखी है, उसमें अभिषेक बच्चन रहता है और वो क्या नाम है उसका, बंदे का नाम निकल गया माइंड से, वो कहता है कि ठीक है हम टॉयलेट करने जा रहे हैं, तुम हमारा बैग देखो। तो टॉयलेट करके आता है वो बेसिकली बैग देखता है उसको खड़ा होकर, फिर वो कहता है कि ठीक है अब हम टॉयलेट करके आ रहे हैं तुम हमारा बैग देखो, ठीक है। तो वही बात है, अब तक सब दुनिया कानून बना रहे तो हम फॉलो कर रहे थे, अब हम कानून बना दिया तुम भी फॉलो करो, ठीक है। तो इस तरीके से समझ सकते हो। तो अच्छा कानून है और ऐसा तो नहीं कुछ नेगेटिव चीजें हैं, इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने का ही काम कर रहे हैं, तो पॉजिटिव साइड में चीजें जा रही हैं, ठीक है। आने वाले टाइम में बोला जा रहा है पैसेंजर व्हीकल जो है वो खत्म होने वाले हैं, खासकर नॉर्मल तरीके के इलेक्ट्रिक व्हीकल आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो ये अच्छी बात है। अभी बोला गया था हमारी कंट्री में नितिन गडकरी जी के द्वारा कि जल्दी ही देश के अंदर आप लोगों को काफी अच्छे से कई सारी चीजें देखने को मिलेगी, जिसमें से एक था कि डीजल पेट्रोल के ऊपर बात की जा रही थी, ठीक है। तो ये कई सारी चीजें हैं। बाकी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बेल ग्रांट कर दी गई रेगुलर बेल, जो कि यहाँ पर आजम खां को, जो कि उत्तर प्रदेश के एक नेता है, काफी बड़ी कॉन्ट्रोवर्सी यहाँ पर चल रही थी, इनको जेल में डाला गया था ये माना जा रहा है। तो इसके चलते यहाँ पर अभी बेल इनको मिल गई है। तो बेल के बारे में मैंने अभी दो तीन दिन पहले आप लोगों को पढ़ाया था किस तरीके की कौन कौन सी बेल होती है, तो उसका रिविजन आप लोग थोड़ा सा कर लेना ताकि लंबे समय तक आप लोग याद रख पाओ। यहाँ पर बात करें तो अभी नए जो प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट दोनों मिल गए हैं श्रीलंका को, ठीक है। तो देख सकते हैं गले मिल रहे हैं, बाकी गले बाद में मिल लेना, पहले सिचुएशन सुधार लो। यहाँ पर अभी साइट पर काफी सारे प्रोटेस्ट आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से देश के अंदर में काफी सारी दिक्कतें यहाँ पर निकल कर आ रही है, ठीक है। एम्बलम के ऊपर जो विवाद चल रहा है अभी यहाँ पर कि किस तरीके से एम्बलम को दिखाया गया, तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं लोग कि काम एंड कंपोज होना चाहिए था सारनाथ, जो कि पहले था, अभी यहाँ पर चेंज कर दिया है। आप लोगों को ये बताना है कहाँ से लिया गया है सारनाथ का, अगर एम्बलम के बारे में बात करते हैं आप लोग। और यहाँ पर अलग अलग डायरेक्शन में आप लोगों को अलग अलग ये बेसिकली जो जानवर देखने को मिलेंगे। आप लोग ये बताने कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या है, जैसे कि बैल हो गया, ठीक है, ये यहाँ पर घोड़ा हो गया, तो इसके बारे में आप लोग बताइएगा। बाकी अगर बात करें यहाँ पर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोग देखते हैं सुडोकू, आप लोग इसको फिल करिएगा, देखता हूँ कौन कौन यहाँ पर इसको फिल करता है। और इसी के साथ में यहाँ पर ये टोटल आज का डिस्कशन था। इसमें कुछ और छोटी छोटी बातें वैसे अगर देखा जाए, जैसे कि सीबीआई की प्रोब करने की बात की जा रही है चीफ मिनिस्टर के फंड को लेकर, तो अरविंद केजरीवाल जी साहब कल लाइव भी आकर बैठ गए थे कि हमको बेसिकली जेल में डालने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर अच्छा खासा रिजल्ट रहा दिल्ली का, तो ये दिखाने की कोशिश की जा रही है। ये काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे, प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा बोला गया तेईस चौबीस वो सॉरी तेरह चौदह पंद्रह अगस्त को देश में सबके घर पे जो है वो ट्राई कलर जो है वो एक तरीके से फहराया जाना चाहिए, ताकि लगे कि हम लोग पिछहत्तरवीं आज़ादी की सालगिरह सेलिब्रेट करें और खुद भी फील करो यार आप लोग इस चीज़ का पार्ट बनने जा रहे हो, तो ये अपने ही आप में काफ़ी बड़ी बात है। सऊदी अरेबिया के बारे में बात करें तो सऊदी अरेबिया के अंदर अगर बात करें तो बोला जा रहा है कि सऊदी अरेबिया और UAE record most death of Indian worker. हमारे कंट्री के लोग जो हैं बाहर काम करने जाते हैं तो कई बार उनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, तो कई सारे लोगों की डेथ भी हो जाती है। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने यहाँ पर ये उदाहरण है, आप लोग समझ सकते हैं कि बाहर काम करने जाना और फिर इसे सिचुएशन देखना तो कहीं ना कहीं अंदर से काफ़ी दुख देने वाली बात होती है। तो इसके ऊपर हम लोगों को काम करना चाहिए ताकि आने वाले टाइम में सिचुएशन को सुधारा जा सके और ऐसी कोई भी कंडीशन यहाँ पर देखने को न मिले, तो ये काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। आज के काफ़ी अच्छे से आंसर यहाँ पर दिए गए मून के द्वारा, तो आप लोग इनको अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है।
आगे आने वाले टाइम में यहाँ पर अगर बात करूँ तो आप लोग देखते हैं कि कई सारे बच्चे जब इस तरीके से आंसर देखते हैं तो उनको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है जैसे चीज़ें आगे बढ़ती है, ठीक है। तो ये था आज के बारे में। बाकी निबंध जो है वो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर पोस्ट करूंगा, तो निबंध आप लोग जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है। इसी के साथ में आप लोग क्या करना है, आप लोगों को जो पीडीएफ है अगर आप लोगों को लग रहा है फायदा पहुंचा रही है तो इसको डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम से जाकर, वहां पर आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा। आई होप कि आप लोगों ने लेक्चर को अच्छे से एंजॉय किया होगा। कोई भी डाउट अगर हो तो बताना जरूर, आने वाले टाइम में उसको इंप्रूव किया जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।